अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, aneeza novel में आपका वेलकम है। आई होप आपको ये नॉवल पसंद आ रहा होगा। सो नॉवल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। सो करते हैं नॉवल स्टार्ट। नॉवल नेम है rooh e ishqam by Maheen Malik, episode 7। इनके कमरे से निकलते ही वो सीधा अपने कमरे में आया। ठा की आवाज़ से दरवाज़ा बंद करते वो बेड की तरफ जाता जब नज़र अंदर दाखिल होती सीध में फर्श पर सोई ऐना पर पड़ी, जो अब इतनी ज़ोर से दरवाज़ा बंद होने की वजह से आंखों में नींद का खुमार लिए उठ बैठी थी। इसकी मासूमियत से भरी नज़रों को खुद पर महसूस करते असफंद शाह ने बेसाख्ता नज़रें चुरा ली। गुस्सा झांक की तरह बैठ गया। हालांकि इस सब में ऐना का कोई कसूर नहीं था, फिर भी उसे ऐना पर ही गुस्सा था। आदत से मजबूर आंखों पर हाथ रखे वो जूतों समेत ही बेड पर लेट गया। अपनी जगह से उठती ऐना उसके जूतों के करीब आ रुकी। आज का दिन बगैर काम किए ही वो थक गया था, मगर आज उसे जिस्मानी नहीं ज़हनी थकावट महसूस हो रही थी। वो चुपचाप लेटा था जब अपने पैरों पर नरम और गर्म हाथों का लम्स महसूस करते वो अपनी जगह साकित हो गया। वो इसके जूते उतार रही थी जैसा कि उसने हुक्म दिया था, मगर वो ये सब क्यों कर रही थी? वो क्या कुछ कर चुका था उसके साथ? इस पर इल्ज़ाम तराशी के हाथ तक उठाया और वो तब भी उसके जूते उतार रही थी, उसका कहा हुक्म मान रही थी। वो लड़की वाकई अजीब थी। safyaan शाह के लिए वो पहली जैसी थी जिसे वो जितना सुलझाता वो उतना उलझ जाता। वो कुछ कहता, ऐना जूतों समेत उसके मोज़े भी उतार चुकी थी। आप मुंह हाथ धो लें, मैं खाना लगाती हूँ। तकरीबन 15 मिनट गुजर चुके थे उसे कमरे में आए और वो इतनी देर में वो ऐना के ज़बान हुआ पहला जुमला था। वो यकटक उसे देख रहा था। उसके चेहरे पर फैली खामोशी और इंतहा का सुकून उसको बेसुकून कर रहा था। वो चुप थी, मगर अब safyaan शाह को इसकी खामोशी भी चुभन की तरह महसूस हो रही थी। इसे महसूस किया था वो इसकी तरफ देख नहीं रही थी। उसके अंदर की दर्द की लहर उठी। इसे खुद अजीब लग रहा था। इसे क्यों ऐना की खामोशी और इसे नज़रअंदाज करना बुरा लग रहा था। वो सोचते बेड से उठा था जब उसके मुंह से ज़रा सी आवाज़ निकली। वो वापस से बेड पर बैठ गया। ऐना को कमरे से बाहर जा रही थी, फ़ौरन से मुड़ती उसकी तरफ आई। क्या हुआ आपको? कभी इसे तो कभी उसके पाँव को देखती ऐना बेहद परेशान लग रही थी। वो फर्श काफ़ी ठंडा था, अचानक पाँव रखा तो जैसे करंट लग गया। शर्मिंदगी और मासूमियत से बयान करते safyaan शाह ने नजरें चुराई। ऐना हक्का बक्का सी होंकों की तरह मुंह खोले बेयकीनी से उसे देखने लगी। safyaan शाह उसके यूं देखने पर खज्जल हुआ। मैं जूते लेकर आती हूँ। वो भागती बेड की दूसरी साइड से उसकी जूते उठा के उसके पैरों में रखती उठ खड़ी हुई। मैं खाना लाती हूँ, वो बोलती कमरे से बाहर निकल गई। safyaan शाह उठता वॉशरूम की तरफ जाता जब उसकी नज़र फर्श पर लगे ऐना के बिस्तर पर पड़ी छनक जैसी चादर पर तकिए की जगह शॉल पड़ी थी।
और ऊपर ओढ़ने को एक चादर रखी थी, जिस फर्श पर ज़रा सा पाँव रखने पर इसके मुंह से हल्की सी चीख निकल पड़ी। उस ठंडे फर्श पर वो लड़की सारी रात कैसे सोती होगी। सफियान शाह को अपने आप पर दुख होने लगा। वो सही कहती थी, सफियान शाह जालिम हाकिम है। भारी होते सर के साथ वो वॉशरूम में बंद हो गया। पाँच मिनट बाद वो कमरे में आया। ऐना अभी तक नहीं आई थी। सफियान शाह ने अलमीरा एक हिस्से का खोलते इसमें बने लॉकर को खोलकर इसमें पड़ी चाबी निकाली थी और फिर अलमीरा के साथ वाली दीवार जिस पर हमेशा पर्दा गिरा रहता था, इस पर्दे को हटाए वहाँ बने दरवाजे को अनलॉक करते कमरे में दाखिल हो गया। वो सिर्फ कमरा नहीं था, वो उसकी यादों से भरी हसीन दुनिया थी जो सिर्फ उसकी थी, जिस पर सफियान शाह हक का हक था, जिसे इससे कोई छीन नहीं सकता था। आज उसे गुम हुए इक्कीस साल गुजर गए थे, मगर अभी तक वो इसकी यादों से बाहर नहीं निकल पाया था। इससे किए इश्क से कैसे जान छुड़वाता। इसे लगने लगा था वो नहीं मिलेगी तो सफियान शाह मर जाएगा। वो इतना बड़ा कमरा नहीं था, मगर साफ सुथरा और खूबसूरत सा कमरा था। एक तरफ शो रिक था तो दूसरी तरफ एक बड़ी सी टेबल। उसके दाएं साइड पर रखे सोफे पर स्कूल यूनिफॉर्म के साथ स्कूल बैग और शूज़ रखे थे। इस कमरे में इसके अलावा कोई नहीं आता था। यहाँ यूँ कहा जाए कि किसी को इजाज़त नहीं थी। इसने स्कूल बैग को छुआ, आंखों में नमी महसूस होने लगी। वो आगे बढ़ा, टेबल पर पड़े छोटे से बेबी पिंक फ्रॉक को छूते आंसू गाल से लुढ़कता फ्रॉक पर गिरा। वो मज़ीद आगे बढ़ा, उसके कदम थम गए। वो पत्थर का मुजस्मा बने इस झूले को देख रहा था जिसमें छोटी सी बच्ची तालियां बजाती हंसती ही थी। उसे देख रही थी। वो पल के झपकाना भूल गया। अनुशे, वो दीवाना बार आगे बढ़ा, उसे उठाना चाहा मगर वो पल में गायब हो गई। सफियान शाह को लगा उसे सांस नहीं आएगी। आंसू बहते दाढ़ी में जब सो रहे थे, वो गहरे गहरे सांस भरता सर हाथों में थामे खड़ा। जब इसे अपने कंधे पर किसी के हाथ का लम्स महसूस हुआ, इसे आंखें खोले, ज़रा सी गर्दन मोड़ी, वहाँ ऐना खड़ी थी। इसके दिल को कुछ हुआ, आंसुओं में तेज़ी आ गई। वो बगैर कुछ बोले इसके कंधे पर सर रख के फूट फूट कर रो दिया। ऐना का जिस्म पत्थर की मानिंद हो गया। वो अपनी जगह साकित हो गई। आज पहली बार सफियान शाह को रोते देख रही थी और वो भी अपने कंधे पर सर रख के रोती देख रही थी। उसकी दिल चीरती सिसकियाँ ऐना का दिल छिन्नी कर रही थी। इसका बस नहीं चल रहा था। वो सफियान शाह के सारे गम ले लेती, अपने हिस्से की खुशियाँ भी उसके हिस्से में डाल देती। आज वो पहली बार उसके इतने करीब खड़ा था कि धड़कनों में शोर बरपा हुआ। ऐना इसे छूना चाहती थी मगर वो किसी और की अमानत था। इसे सफियान शाह को छूने से गुरेज़ किया। बस इसे रोता सिसकता सुनती रही। उसकी बर्दाश्त की हद सवा हुई। उसके दिल में इतने गम थे जो वो रोया था तो चुप नहीं हो रहा था। सोचती आखिर को वो भी रो पड़ी। वो मुझे नहीं मिलती, वो मुझे क्यों नहीं मिलती? मैं और उसे कितना ढूंढूं? दुनिया का कोना ऐसा नहीं जहाँ मैंने उसे नहीं ढूंढा, मगर वो नहीं मिलती। मैं क्या करूँ ऐना, मैं कहाँ जाऊँ? इसके कंधे पर सर रखे वो धाड़े मार मार कर रोता उसे पुकार रहा था, जो खुद इसकी जान लेवा अजियत पर आंसू बहा रही थी। मेरा दिल मर रहा है, मुझे वो चाहिए, सफियान के लिए वो ज़रूरी है। लहजे में ज़िद थी, वो मुझे नहीं मिलेगी तो मैं पागल हो जाऊंगा। मैं और सब्र नहीं कर पा रहा, मैं थक गया हूँ, इसे ढूंढ दो। वो तड़पने लगा। तो तुम दुआ करो वो मिल जाए।
कांच का एक टुकड़ा जो इसके दिल की जगह पर रखा था, आज वो भी टूट कर करची करची हो गया। वो जिससे मोहब्बत करती थी, वो जिसके निकाह में थी, वो इसका शौहर था। नाम का ही सही वो इसका था तो। वो जानती थी सफ़ियान शाह कभी उसका नहीं हो सकता, वो और किसी का था। इसे किसी और से मोहब्बत थी और हर बात से वाकिफ़ थी, मगर आज वो अजियत के गहरे समंदर में डूब चुकी थी। उसका शौहर उसे अपनी मोहब्बत के मिल जाने की दुआएं करवा रहा था, इससे मन्नतें कर रहा था कि उसके लिए दुआ कर दे, उसकी मोहब्बत मिल जाए, इसकी खोई मोहब्बत इसे वापस मिल जाए। ऐना को लगा इसने सब पाकर भी खो दिया। इसने दूर होना चाहा। इसके जिस्म में लर्जिश महसूस करते सफ़ियान शाह जैसे होश में आया। सॉरी, मैं थोड़ा जज्बाती हो गया। आंखों को मलते हुए ऐना से दूर हो गया। ऐना ने उसकी तरफ देखा, उसकी आंखें सुर्ख अंगारा हो रही थी। तुम यहाँ कैसे? मेरा मतलब। रुख मुकम्मल मोड़े वो इसकी तरफ पीट कर गया। जी वो दरवाज़ा खुला था, मैं खाना लेकर आई थी, आप यहाँ थे। वो जानती थी इस कमरे में आने की इजाज़त किसी को नहीं थी तो ज़रूर सफ़ियान शाह इस पर गुस्सा करेगा, मगर वो हैरान हुई जब इसे आवाज़ अपने अकब से सुनाई दी, बाहर आ जाओ, मुझे रूम लॉक करना है। इसे गर्दन मोड़ी जहाँ सफ़ियान शाह दरवाजे के पास खड़ा इसे बाहर जाने को बोल रहा था। ऐना ने महसूस किया वो इसे देखने से गरीज परत रहा है। वो सर झुकाए कमरे से बाहर निकल गई और उसके पीछे सफ़ियान शाह भी कमरा लॉक करते सोफे पर जा बैठा। सुबह बीजान आई थी। चादर दुरुस्त करते ऐना के हाथ थम गए। इसे सुबह का मंजर याद आया जब बीजान उसके बाहर ना आने पर कमरे में आई थी और उसका चेहरा देखकर इन्हीं कदमों पलट गई थी। कुछ पूछा है मैंने? जी जी आई थी, मगर यकीन करे मैंने नहीं बुलाया था, वो खुद आई और फिर चली भी गई। इसके लहजे में खौफ था जैसे महसूस किए सफ़ियान शाह सर झटकते वहीं सोफे पर दराज हो गया। सही, तुम यहीं सो जाओ, बेड में बेड पे मैं यहाँ सो जाऊँगा। आंखों पर बाजू रख के ही कहा गया। ऐना दम साधे इसके बदलते रूप को देखकर हैरान परेशान सी खड़ी थी। मगर मैं यहाँ। इसके आगे ऐना नहीं बोली। उसने महसूस किया वो सो चुका था। इसके हल्के हल्के सांस लेते देख उसने नज़र एक ढके हुए खाने पर डाली जो वैसे ही पड़ा था। इसने खुद भी सुबह से कुछ नहीं खाया था और ना ही सफ़ियान शाह ने कुछ खाया था। खाना वापस किचन में रख दिया। ऐना इस वाली साइड से कदरे हो दूर होकर दूसरी साइड पर लेटे आंखें मूंद गई थी। जहन में अभी भी सफ़ियान शाह की भराई आवाज़ में की गई मन्नतें उसकी सिसकियाँ गूंज रही थी। हाय, कितनी खुशनसीब है आप अनोशे जिनसे सफ़ियान शाह जैसा शख्स मोहब्बत करता है, और कितना बदनसीब है सफ़ियान शाह जिसकी इतनी सच्ची और पाक मोहब्बत के बावजूद भी आप इन्हें नहीं मिली। दिल ही दिल में इन दोनों के हम कलाम हुई। वो उदासी से मुस्कुरा दी जब आंखों के साइड से बहता गर्म सियाल तकरे तकिए में जब्त हो रहा था। तकरीबन आधे घंटे बाद वो कमरे में वापस आया जहाँ उसकी होने वाली को दुल्हन को सजाकर कम और निहार ज़्यादा रही थी, जो सादे से वाइट कलर के शॉर्ट शर्ट और शरारे में सुर्ख सर पर सुर्ख चुनरी ओढ़े आईने में अपने अक्स को देख रही थी। इसकी बाजू की पट्टी पहले ही हो चुकी थी, मगर दर्द की शिद्दत वैसी थी जो इसके चेहरे पर साफ अयां थी, मगर बकौल असफन शाह के वो ढीठ थी, बर्दाश्त करना उसे आता था। अगर तैयारी हो गई है तो बाहर ले आओ, इसे निकाह ख्वाह आ चुके हैं। वो कहता जाने लगा जब warisha की आवाज़ इसके कानों में पड़ी, रुको। और वो रुक गया। warisha ने साथ खड़ी लड़की को देखा जो इसकी बात का मतलब समझती कमरे से बाहर जाने लगी।
आपकी दुल्हन बहुत प्यारी है और गुस्से वाली भी है। अल्लाह आप पर रहम करे, मेरी खास दुआ है। वो कहती चली गई जब दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर वरीशा उसके दो कदम दूरी पर आ रुकी। मुझ जैसी बदकिरदार लड़की से निकाह क्यों कर रहे हो तुम? वो वाकई में से सवाल का जवाब चाहती थी। मैं अपना हक नहीं छोड़ता, फिर तुम तो मेरी मोहब्बत हो, तुम्हें असफंद शाह कैसे छोड़ सकता है? दो टोक लहजे में जवाब दिया गया। मुझे डैड से बात करनी है। इसके लहजे में जिद के साथ हुक्म जैसा तासिर था। नहीं कर सकती बात तुम, कम से कम जब तक मैं ना चाहूँ तब तक नहीं कर सकती और ना यहाँ से बाहर कदम रख सकती हूँ। तुम मुझे कैद नहीं कर सकते। चैलेंज कर रही हूँ। एक कदम का फासला छोड़े वो इसके करीब आया। चैलेंज नहीं कर रही, सब्र कर रही हूँ अल्लाह के फैसले पर, मगर इस दिन का इंतज़ार कर रही हूँ जब तुम मुझ पर लगाए गए झूठे इल्ज़ामों का बदला लिया जाएगा। जिसने तुम्हें इस रास्ते पर चलाया उसे ही तुम अल्लाह का खौफ दिला रही हो। सीने पर बाजू बांधे असफंद शाह ने नरमी से कहा, मगर वरीशा का सब्र दे। बस के मुंह से ऐसी बातें सुनकर उसे खुशी हुई जिसे उसे जाहिर नहीं होने दिया। वो तंज नहीं कर रहा था, मगर वरीशा को लगा जिसे वह एहसान जता रहा। डैड को मेरी फिक्र हो रही होगी, प्लीज़ मेरी बात करवा दो। वो भराए हुए लहजे में बोली। जाते वो फिर रुका। वो ठीक है, और इन्हें भी बता दिया गया है कि तुम अपनी फ्रेंड्स के साथ मरी की तरफ गई हो और दो तीन दिन तक वापस नहीं आओगी। इस बार पलटे बिना ही जवाब दिए वो बाहर चला गया। हेलो यार, कहाँ हो तुम? कब से तेरा थाने में इंतज़ार कर रहा हूँ। दो घंटे गुजर चुके हैं और तेरा कोई अता पता ही नहीं। ज़यान ने कॉल उठाने की देर थी, वो एक ही सांस में जाने कितने सवाल पूछ गया। मैं जहाँ हूँ वहाँ का तुझे नहीं पता, तू बता देना, मैं आ जाता हूँ। हसीब उसकी बात काटते बोला। वैसे मैंने तुझे यहाँ बुलाने के लिए ही कॉल की थी, एड्रेस सेंड कर रहा हूँ, जल्दी पहुँच। ओके तू कर, मैं यहाँ से निकल रहा हूँ। जितनी उसे ज़यान की फ़िक्र हो रही थी, उसका बस चलता तो उड़कर ज़यान के पास पहुँच जाता। मोबाइल डैशबोर्ड पर रखे उसे गाड़ी रोड पर डाली और अगले दस मिनट बाद वो इस फिर उसके सर पर सवार थी। वरीशा उसे कमरे में आते देख उठ खड़ी हुई। उंगलियां चटकाते सर झुकाए वो किसी मुजरिम की तरह खड़ी थी। मैं आपको लेने आई हूँ, चले। उसके थोड़े करीब आते उसने अपना हाथ आगे किया। वरीशा ने अपना लर्ज़ता हाथ उसके हाथ पर रख के उसकी तरफ देखा। अल्लाह के हर फैसले में कोई ना कोई मसलहत होती है, आप रो मत, अल्लाह सब बेहतर करेगा। भीगी पलकें उठाए वरीशा ने उसकी तरफ देखा। वो इसे अशाल की तरह लगती थी। मेरी किस्मत में कुछ बेहतर नहीं होता, अंदाज़ा इस रिश्ते की शुरुआत से ही लगा लो। वो रूहान सी हुई। वो धीरे धीरे कदम उठाती दरवाजे तक पहुंची, फिर एक लंबी सांस अंदर ली। या अल्लाह, सब तेरे हवाले। मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते वरिशका वरीशा उसका हाथ थामे इस छोटे से लॉन्ज में आई जहां निकाह ख्वाह के साथ कुछ और लोग भी मौजूद थे। वो बिल्कुल अनजान लोगों के दरमियान में खुद को अकेला महसूस करने लगी। इससे खौफ महसूस होने लगा। नजरें यूं ही झुकाए वो सोफे पर आके बैठी जिसकी दूसरी साइड पर असफंद शाह बैठा था। इसने सोचा था क्योंकि ऐसा ही होता है, दुल्हन की दूसरी साइड दूल्हा ही बैठता होगा। वो अंदाजे लगा रही थी मगर नज़रें नहीं उठाई थी, जो इसकी अन्ना के लिए शायद सही नहीं होता। वो मान गई थी निकाह के लिए, यही वरीशा सुल्तान का एहसान था उस पर। वरीशा ने सोचते मजीद सर झुका लिया।
जबकि असफन शाह के साथ दो और लोगों ने बड़ी हैरानी से इस निकाह की दुल्हन को देखा, जिसकी खामोशी इन्हें किसी तौर हजम नहीं हो रही थी। निकाह शुरू करें मौलवी साहब। और इस जुमले के साथ warisha की साँसें भी रुक कर चलने लगी। निकाह ख्वाह असफन शाह की साइड पर बैठे थे। निकाह शुरू हो चुका था। warisha के दिमाग में एक दिन पहले की अपनी और अहमद सुल्तान की गुफ्तगू चलने लगी। शादी के मुतालिक रखी गई उसकी हर एक शर्त रद्द हो चुकी थी। उसकी ड्रीम वेडिंग के ख्वाब, वो कॉन्ट्रैक्ट, उसका पिंक कलर का दूल्हा, कुछ भी इसके ख्वाबों जैसा नहीं था। तो आज से तय हुआ था, दौलत से सब खरीदा जा सकता है, यहाँ तक कि ख्वाब भी, मगर किस्मत दौलत की मोहताज नहीं होती और इसी रुख चलती है जहाँ वो ज़ात उसका रुख मोड़ दे। और ये बात warisha सुल्तान के जहन में इस एक पुराने मंडलाते साए की जैसे चिपक गई। कंधे पर किसी का लम्स और कानों में पड़ती मौलवी साहब के अल्फाज इसकी रूह को झिंझोड़ गए। नहीं रहना चाहती मैं तुम्हारे साथ, मुझे डाइवोर्स चाहिए तुमसे। मैं तुम्हारी दी गई ऐसी कोई चीज़ अपने पास नहीं रखना चाहती जिसके बाद मैं तुम मेरे सामने आओ या मुझसे मिलने की कोशिश करो, इसीलिए अपनी बेटी भी तुम अपने पास रखो। और अल्फाज इसकी कानों में तीर जैसे चुभ रहे थे। दिल छन्नी हुआ, रुके आँसू फिर से बहने लगे। warisha को इस कमरे में घुटन महसूस होने लगी। बाजू में उठते दर्द से ज़्यादा उसे अपने दिल पर उठता दर्द नाकाबिले बर्दाश्त लग रहा था। मौलवी साहब की तरफ ध्यान दे। पीछे खड़ी लड़की ने उसके कान में सरगोशी की। वो खाली जहन के साथ सामने पड़ी टेबल को देखने लगी। इस तरफ निकाह हो चुका था, अब उसकी बारी थी। उसने वो कबूल करना था जो इसके लिए कभी नाकाबिले कबूल बात थी। warisha सुल्तान वलिद अहमद सुल्तान, आपका निकाह बा और तय पाया गया है। हक महर पचास लाख और इन गवाहों की मौजूदगी में सैयद अरशान असफन शाह वलीद आदिल हैदर के साथ किया जाता है। क्या आपको कबूल है? इसे लगा था उसके कमरे में छत आन गिरी हो। अरशान शाह ज़ेर लब इसका नाम बड़बड़ाते warisha ने सरद से गर्दन उठाई और फिर वो पलकें झपकाना भूल गई। सामने गवाहों में बैठे लोगों को देख इसका दिमाग घूमने लगा। सारा कमरा उसकी नज़रों में घूमने रहा था। वो बेयकीनी की कैफियत में इस नकाबपोश को देखने लगी और फिर से वो ऑफिस में बैठा शख्स याद आया था। warisha जवाब दो, सब इंतज़ार कर रहे हैं। वैसे आगे कुछ नहीं सोच सकी। पीछे खड़ी लड़की की पुकार किसी पिघले हुए शीशे की मानिंद इसके कानों में पड़ी। इसने शिकायती नजर असफन शाह की तरफ उठाई जो परसुकून सा उसे ही देख रहा था, जैसे उसे यकीन हो कि वो इसे कबूल ज़रूर करेगी। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने दूसरी बार पूछा। वो अब भी खामोश नज़रों से असफन शाह को और असफन शाह पर परसुकून सा उसे देख रहा था। वहाँ मौजूद तमाम लोग इंतहाई तजज्जुस का शिकार हुए। इन दोनों को देख रहे थे। अगर वो ढीठ थी तो मुकाबिल भी अपनी बात मनवाने में आगे था। क्या होने वाला था? वहाँ सब लोग ही टिटकी बांधे इन दोनों को देख रहे थे। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। और आज यहाँ भी warisha ने दिल मारकर वो कबूल कर लिया जो इसे पसंद नहीं था। मौलवी साहब ने उसके सामने निकाहनामा रखा। अपने नाम वाली जगह पर लर्ज़ते हाथों से दस्तक करते ना जाने कितने आँसू उस पेपर पर गिर चुके थे। दस्तक करती वो उठती आनन फानन कमरे में जान बंद हुई।
मुबारक हो मेरे भाई, आखिर तुझे अपनी मंजिल मिल गई, मगर मुझे सारी स्टोरी तफसीलन सुननी है। आखिरी जुमला कदरे आहिस्तगी से उसके कान में कहते हसीब हंस पड़ा। शक तो उसे तभी हो गया जब ज़यान ने इसे नए फ्लैट पर बुलाया था। मुबारक हो, अल्लाह आप दोनों को खुश रखे। वो दुआ इसने किस दिल से और किस अल्फाज से इब्तिसाम चौधरी की ज़बान से कैसे अदा हुए थे, सिर्फ वो वही जानता था। और कोई हेल्प चाहिए हो तो बता दीजिएगा, अब मैं चलता हूँ, अल्लाह हाफिज़। ज़यान उर्फ सैयद अरशान असफन शाह को हमेशा की तरह वो लड़का अजीब ही लगा और ज़रा सा हंसता उसके गले लगा। कांग्रेट्स भाई। बहुत शुक्रिया बच्चे। ज़यान ने उसके सर पर हाथ रखा। इब्तिसाम, जी सर। वो घर की दहलीज पार करता ज़यान की आवाज़ सुनकर रुक गया। मेरी बहन को बाहिफाजत घर ड्रॉप कर देना। आयशा को ज़रा सा देखते उसने इब्तिसाम से कहा, जी ठीक है। वो दोनों इन्हें अल्लाह हाफिज़ कहते वहाँ से निकल चुके थे, जबकि हसीब वहीं रखे सोफे पर बैठा गहरी सोच में डूबा था। तू यही बैठ, मैं आता हूँ। ज़यान कहते दुरुस्त रुमाल को मज़ीद दुरुस्त किए कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ वरीशा बदसूरत फर्श पर बैठी सर घुटनों में रखे गैर मरे नक्ते को देख रही थी। यहाँ क्यों बैठी हो? उठो, बेड पर आ जाओ। इसके सर पर खड़े असफन शाह ने कदरे धीमे लहजे में कहा, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ वरीशा, उठो और जाओ बेड पर। उसकी तरफ से कोई जवाब ना पाकर वो फिर से बोला, मगर इस बार लहजे में सख्ती थी। तुम कौन हो? इसी पोजीशन में बैठे वो ट्रांस की कैफियत में बोली, मैं इंसान हूँ। असफन शाह ने उसके करीब पंजों के बल बैठते धीरे से राजदाराना अंदाज में बताया, क्या मैं तुम्हें जानती हूँ? इसके बेतुके जवाब को नज़रअंदाज किए वरीशा ने सवाल किया, हाँ तुम मुझे जानती हो, मुझसे ज़्यादा जानती हो। अगर मैं तुम्हें जानती हो तो तुम मुझसे अपना चेहरा क्यों छुपाते हो? और मेरा ड्राइवर, वो लड़की, आयशा और इब्तिसाम, वो सब कौन है? तुम ऐसे कैसे इन सबको जानते हो? और अगर मैं तुम्हें जानती हूँ तो तुम्हें देख चुकी हूँ। सुर्ख मुतरिम सुजी आंखें उसकी काली बेतार से निगाहों में गाड़े वरीशा की आवाज़ नॉर्मल सी ऊंची हुई। अगर तुम अरशान शाह हो तो मैं तुम्हें मिल चुकी हूँ तुम्हारे ऑफिस। नहीं, मैं वो नहीं हूँ। वह मज़ीद कुछ बोलते असफन शाह ने उसे टोक दिया। तो वो कौन था और तुम कौन हो? वो उलझी उलझी सी उकताहट का शिकार होने लगी। असफन शाह से यूं खुद में दिलचस्पी लेते देख जी जान से मुस्कुराया। जिसको तुम अपने ऑफिस में मिली और जिसको तुम अपने सामने देख रही हो, वो दोनों एक ही शख्स थे। बस फ़र्क इतना है कि उस वक्त चेहरे पर चेहरा था, अब ऐसा नहीं है। मगर मैं फिर भी तुम्हें अपना चेहरा अभी नहीं दिखा सकता। मुझे तुम्हें देखने का कोई शौक़ भी नहीं है। इसके अचानक रवैया बदलने पर असफन शाह लम्हे को चौंका। वो लड़की पल में मोड़ बदलती थी। ओके, ना रखो शौ ऐसा शौक, अभी तो उठो, बेड पर चलो और रेस्ट करो। इसके बाजू को थामे असफन ने उसे उठाना चाहा। हाथ मत लगाना मुझे, वरना हुलिया बिगाड़ दूंगी तुम्हारा। इसका हाथ झटकते वरीशा मजीद दूर दूरी बना गई। इसकी ऊंची आवाज़ असफन शाह को गुस्सा दिला रही। पहली बात, आज के बाद मेरे सामने तुम्हारी आवाज़ ऊंची ना हो, और दूसरा, तमीज़ से जवाब देना सीखो। शौहर हो तुम्हारा, गन पॉइंट पर बने ज़बरदस्ती के शौहर, जैसे भी बना हो अब तुम्हारा शौहर हूँ। हो गई, मगर मैं खुद को तुम्हारी बीवी नहीं मानती।
बहुत बकवास हो गई। हाँ, मैं भी यही कहने वाली थी, बहुत बकवास कर ली है तुमने, अब दफ़ा हो जाओ यहाँ से। दो बदो जवाब देते वरीशा सुल्तान अपनी टोन में वापस आ चुकी थी। अल्लाह तुम जैसी बदतमीज़ बीवी किसी को ना दे। अपनी इतनी बेइज्जती पर वो जल कर बोला, तुम निहायती लगाना भूल गए हो। तंजिया कहते उसने हनकार भरा, बकौल तुम्हारे मुझ जैसी सिर्फ एक ही है जिसे तुमने खुद ज़बरदस्ती गन पॉइंट पर अपने निकाह में लिया है। एक के बाद एक तंज के तीर चलाती वरीशा समझ रही थी वो इसे जज कर रही है, मगर मुकाबिल पर सुकून सा उसे देख रहा था जिससे उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था। कुछ ताने कल के लिए भी बचा लो, आज ही सारे मार लोगी। हल्का सा मुस्कुराते कहा गया, कल तक की ही नौबत ही नहीं आने दूंगी। वो उन्होंने रुख फेर के बैठी, उसके मुस्कुराते लब सुकड़े थे। असफन शाह के माथे पर बल पड़े। मेरी नरमी का इतना फ़ायदा मत उठाओ वरीशा, जितना मैं आराम से बर्दाश्त कर लूँ और जितना तुम बाद में सह भी सको। इसके बाजू को दबोचे दबे दबे गुस्से में गर्रा कर कहा, बहुत बोल लिया तुमने, उठो मैं खाना भिजवा रहा हूँ और खाओ, पेन किलर लो और रेस्ट करो। वो इसके पास से उठ गया। मुझे भी तुम इतना ही ट्रीट करो असफन शाह, तुम बर्दाश्त कर सको, क्योंकि जब मेरी बर्दाश्त की हद सवा हुई तो मैं ये भी नहीं देखूंगी कि तुम्हारा नुकसान कर रही हो या अपना। बिखरे हुलिये में दुपट्टे से बेनियाज बिखरे ही बालों में वो बिपरी शेर बनी उस पर धाड़ी। पता है तुम मुझे क्यों पसंद हो? पैंट की पॉकेट में हाथ डाले वो शान से उसके सामने खड़ा पूछ रहा था, जब वरीशा ने उस सवाल पर अपनी सुर्ख पड़ती आंखों का जाविया बदल लिया। मुझे मुश्किल चीज़ें पसंद है और तुम मेरी जान एक मुश्किल पहेली की तरह हो जिसे असफन शाह सुलझाने के लिए किसी भी हद तक जाएगा। वो जुनूनी अंदाज में कहता दिलकशी से मुस्कुरा दिया। तुम्हारा ये शौक दिनों में ही उड़न छू ना किया तो मेरा नाम भी वरीशा अहमद सुल्तान नहीं। वो जितना उससे नरमी से बात कर रहा था वो इतनी बिगड़ती जाती। असफन शाह ने उसे कुछ देर अकेले रहना ही मुनासिब छोड़ा और वो कोई जवाब दिए बिना कमरे से बाहर निकलता। इससे पहले एक तायराना नज़र इस पूरे कमरे में डालकर फिर बाहर निकल गया। वरीशा हुनूस इस हालत में फर्श पर बैठी रही। भाभी कैसी? वह भी लाउंज में पूरा दाखिल हो भी नहीं हुआ था। हसीब ने झट से पूछा। बैठने तो दे, बेजारियत से कहते ज़ायान धप से सोफे पे बैठ गया। अब बता कैसी है वो? ज़िद्दी है वो, थके हुए लहजे में कहा गया। हसीब मुस्कुराया। यार मैंने इतनी ज़िद्दी औरत अपनी ज़िंदगी में पहली बार देखी है। उसने फिर सरकोशी की। इतनी जल्दी हार मान ली? हार नहीं मानी यार, मगर वो खुद को कोई नुकसान न पहुंचा ले, सिर्फ इस बात का डर है। इसके लहजे में खौफ था जो हसीब के लिए हैरानकुन बात थी। औरत चाहे जितनी भी ज़िद्दी और सरफिरी क्यों ना हो ज़यान, वो रहती औरत ही है और औरत को अल्लाह ने बहुत हसास बनाया है। उसकी बेरुखी का जवाब तुम प्यार से दो, क्योंकि औरत मोहब्बत की ज़बान समझती है। इस पर जितना गुस्सा करोगे वो उतनी ही तुमसे दूर होती जाएगी। वो उसको परेशानी में देख नहीं सकता था। हसीब की बातों से उसे थोड़ी धरास मिली थी। चेहरे पर छाए परेशानी के बादल भी कुछ कम हुए, मगर वो तब भी किसी गहरी सोच में डूबा था।
अब मुझे शुरू से लेकर आखिर तक बता ये माजरा क्या है? सैयद अरशान असफन शाह कौन है और अगर तू है तो ज़यान हैदर कौन है? मुझे बता, वरना मैं सोच सोच के मर जाना। इसके यूं ही खामोशी बैठे देख हसीब ने अब मन्नत की। क्या क्या बताऊंगा यार, वो उकता गया। सब बता, मुझे सब जानना है। तू ज़यान से असफन शाह क्यों बना? हम्म, बहुत लंबी कहानी। कोई नहीं, रात अपनी है तो बताना शुरू कर। इसकी ज़िद पर ज़यान हैदर ने सर झटका, लंबी सांस भरते हुए हवा के सुपुर्द करते वो ज़रा को आगे झुका। लाल हवेली, ये नाम लेते ज़यान ने कर्ब से आंखें मीची। ये वो हवेली है जिसमें रहने वालों ने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया, माँ बाप, मेरा बचपन, सब कुछ। आज से चौबीस साल पहले मेरे मम्मा और बाबा ने कोर्ट मैरिज की थी और वो ऐसा नहीं करना चाहती थी, मगर वो हवेली में रहने वालों ने और ख़ासकर मेरे मामू वली शाह ने इन्हें इतना मजबूर कर दिया कि उनको ये कदम उठाना पड़ा। चौबीस साल पहले उन्होंने आदिल हैदर सुल्तान के लिए इस हवेली की चौखट पार की थी। हवेली वालों से दुश्मनी मोल लेकर उन्होंने ये कदम उठा तो लिया, मगर सारी ज़िंदगी अपने इस कदम की सज़ा भुगतती रही। इसकी आंखों में नमी उतर आई। आदिल सुल्तान और अहमद सुल्तान वो यहाँ के मशहूर बिजनेसमैन थे। कुछ ज़मीनों के सिलसिले में वो रक्षा गए थे। जब उनकी सरसरी सी मुलाकात रुखसाना से हुई और कुछ लम्हों की मुलाकात आदिल सुल्तान के लिए हर शय से इम्पोर्टेंट हो गई। इन्हें इस कुछ लम्हों की मुलाकात मैंने इतने शहर में जकड़ लिया कि वो हर हाल में रुखसाना शाह से शादी करना चाहते थे, मगर इस बात से पहले वो वापस रक्षा गए, जहां हमेशा की तरह वहां मौजूद बाग में उनकी मुलाकात एक बार फिर रुखसाना से हुई। मुलाकातें बढ़ती गई। रुखसाना शाह भी आदिल सुल्तान की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुकी थी, मगर एक दिन ये खबर हवेली पहुंच गई। वली शाह ने रुखसाना का हवेली से बाहर निकलना बंद कर दिया। तब आदिल सुल्तान अहमद सुल्तान की उम्र अपनी शादी का प्रपोजल हवेली लेकर आए और एक बार नहीं दस बार हवेली इसका हाथ मांगने गए, मगर हर बार वली शाह ने उन्हें इनकार कर दिया और आखिर बार धमकी भी दे डाली कि अगर अब आदिल सुल्तान यहाँ आया तो इसको मरवा देंगे। और अहमद सुल्तान को अपने भाई जान से प्यारा था, उन्होंने जैसे तैसे उन्हें रोक लिया, उनके कदम पीछे कर लिए, मगर ये सब भी ज़्यादा देर तक नहीं हो सका। रुखसाना की शादी की खबर आदिल सुल्तान तक पहुंच चुकी थी और वो बिफरा शेर बने हवेली जा पहुंचा और वली शाह को धमकी दी, अगर उसकी शादी आदिल सुल्तान से नहीं होगी तो वो किसी से नहीं होगी। और इस बात पर वली शाह तीश में आ गया। उसने अब रुखसाना की शादी को अपनी ज़िद बना लिया। इस बीच रुखसाना ने सुबहान शाह और इनकी बेगम मलाइका शाह को समझाने की हर मुमकिन कोशिश की, मगर वो दोनों भी बिरादरी से बाहर रिश्ते पर राज़ी नहीं थे। रुखसाना इस वक्त के लिए खामोश हो गई, मगर जब इसे महसूस होने लगा कि वो अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रही है, वो इस अनचाहे रिश्ते को नहीं निभा पाएगी, तो निकाह से एक दिन पहले ही वो रात के अंधेरे में आदिल सुल्तान के साथ हवेली की दहलीज पार कर गई। ये साका हवेली वालों के लिए क़यामत की तरह था। उनका हसब व नसब, इज्जत वकार रुखसाना शाह जाते जाते सब अपने साथ ले गई। सारे गांव वाले इन पर थू थू करने लगे। सुबहान शाह और मलिका शाह को अपनी गलती का एहसास होने लगा।
कि अगर वो ना रुखसाना की बात ना मान लेते तो आज इन्हें ये दिन ना देखना पड़ता, मगर अब तीर कमान से निकल चुका था। वही दूसरी तरफ वली शाह बदले की आग में जलने लगा। उसने इस्लामाबाद शहर का कोई कोना नहीं छोड़ा जहां उसने उन्हें ना ढूंढा हो, मगर वो दोनों इन्हें नहीं मिले। इसके अलावा वो हर जगह सुभान शाह की इजाज़त के बगैर इन्हें तलाश करवाते रहे, क्योंकि वो अब मज़ीद बदनामी नहीं चाहते थे। इसीलिए रुखसाना को वो जायदाद से आँख किए भुला चुके थे, मगर वली शाह अपनी बेइज्जती किसी तौर नहीं भुला पा रहा था। इसे बदला चाहिए था। जब अहमद सुल्तान तक ये बात पहुंची कि लाल हवेली वाले अब आदिल और रुखसाना को नहीं ढूंढ रहे हैं तो उन्होंने दोनों को लंदन से वापस इस्लामाबाद इस्लामाबाद बुला लिया। शादी के दो साल बाद उनके यहाँ एक खूबसूरत शहजादे ने आँख खोली, जिसका नाम आदिल सुल्तान के मुताबिक ज़यान हैदर, जबकि रुखसाना की पसंद के मुताबिक असफंद ज़यान हैदर रखा गया था और वो दोनों अपनी अपनी पसंद के नाम से पुकारे थे, मगर डॉक्यूमेंट्स में उसका नाम ज़यान हैदर सुल्तान ही दर्ज करवाया गया था और दोनों ही अपनी ज़िंदगी में खुश थे और औलाद जैसी नियामत मिलने के बाद तो इनकी खुशी आसमान को छूने लगी। इतने अरसे में रुखसाना को कभी अपने फैसले पर दुख नहीं हुआ, मगर वो शर्मिंदा थी। वह हवेली वालों से अपने माँ बाप से माफ़ी मांगना चाहती थी, जिसके मुताबिक इसने आदिल सुल्तान से बात की, मगर उसने साफ लफ्ज़ों में मना कर दिया और अब वो मज़ीद अपनी ज़िंदगी में कोई मुश्किलात नहीं चाहते थे, क्योंकि वहाँ इस्लामाबाद में ये खबर लाल हवेली वालों तक अभी नहीं पहुँची थी। मगर रुखसाना ने अपने दिल के हाथों मजबूर होकर हवेली कॉल की, जो मलाइका बेगम ने अटेंड किया और वो इससे नाराज़ थी, जो इनका हक भी था, मगर माँ थी, उनकी बेटी अपने घर में खुश थी, इन्हें और क्या चाहिए था। उन्होंने रुखसाना को माफ़ कर दिया, इसके दिल का बोझ भी कुछ कम हो गया। इस दौरान अहमद सुल्तान की शादी अपने ऑफिस में काम करती काम से घराने में रहने वाली सादा सी लड़की से हो गई। इन दोनों की पसंद की शादी थी। शादी के एक साल बाद इनने अलबेटी जैसी रहमत से नवाजा, जिसका नाम warisha सुल्तान रखा गया। वो इंतहाई खूबसूरत थी। पाँच साल के ज़यान ने जब पहली बार इस मखमली से कंफर्टर में लिपटी इस दूध जैसी रंगत रखने वाली परियों जैसी बच्ची को देखा तो बेसाख्ता अपना दिल पर हाथ रख दिया। ये फहरी मेरी है। आमना की गोद से इस बच्ची को उचके ज़यान ने उसे अपनी गोद में रख लिया। वहाँ मौजूद सब लोग इसकी हरकत पर हैरत से हंस दिए और वो बड़े अहनमाक से अपनी गोद में रखे रुई जैसी वजूद को हल्के हाथों से छूते महसूस कर रहा था। इसे छूते ही ज़यान के चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कुराहट आ जाती और वो अभी उसे मज़ीद देखता जब इस छोटी सी आफत ने ज़रा सी आंखें खोली और फिर कुछ मिनट टिटकी बांधे वह ज़यान हैदर को देखती रही। ज़यान भी उसे देखता रहा। जब warisha ने निचला होंठ अंदर लिए आंखें सुकेड़े रोने की तैयारी पकड़ी और वो इतनी ज़ोर से रोई कि ज़यान हैदर उसे गोद से नीचे रखता परेशान सा उसे देखने लगा। उसके रखने की देर थी और warisha मैडम ने रोना बंद कर दिया। वहाँ सभी warisha की हरकत पर मुस्कुरा रहे थे, जबकि ज़यान के मुंह के जाविये बिगाड़ता उसे देख रहा था, जो बुरी सी शक्ल बनाए उसे ही देख रही थी। ज़यान ने उसे फिर से उठाना चाहा। ये देखते ही warisha की रोने की आवाज़ें कमरे में गूंजने लगी। उसने फिर से इसे बेड पर उछाल दिया जब वहाँ सबके कह कह गूंजे थे।
मम्मा, ये फेरी गंदी है, मुझे नहीं उठाना। वह मासूम सी शक्ल बनाए कह रहा था। रुखसाना बेगम अपने बेटे की मासूमियत पर सदके वारी हो रही थी। नो मम्मा के बेटे, फेरी क्यों क्यूट है, वो अभी छोटी है ना, इसीलिए रोती है, जब बड़ी होगी ना तो आपके साथ खेलेगी। रसानियत से उसे समझाते रुखसाना बेगम के साथ आमना बेगम भी मुस्कुरा दी। जब आदिल सुल्तान और अहमद सुल्तान उनकी बातें सुनकर मुस्कुराए, मगर बात वहीं तक नहीं थी। ज़ायान को warisha नकचड़ी लगती थी, मगर वो इसे प्यार करता था। warisha उसके करीब आते ही रोने लगती, मगर ज़ायान उसे ज़बरदस्ती उठाए उसके साथ खेलता था। ज़ायान की आदत थी वो इस, इसके गोल मटोल गाल खींचता और फिर warisha के रोने की आवाज़ें पूरे पैलेस में गूंजती। इसे किसी के हाथ लगाने से मसला नहीं था, इसकी दुश्मनी सिर्फ ज़ायान हैदर से ही थी। और फिर वक्त पर लगा के उड़ गया। warisha पाँच साल की थी, ज़ायान दस साल का हो चुका था। इस दौरान सुभान शाह और मलाइका बेगम ने उसकी बात होती रहती थी। वो दोनों इसे माफ़ कर चुके थे, मगर फिर एक दिन उनके राब्ते की खबर वली शाह के कानों में पड़ गई। गुंडों समेत वो इस्लामाबाद के लिए निकल पड़ा। इस शाम वो सब लाउंज में बैठे चाय से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। ज़ायान हमेशा की तरह warisha को किसी न किसी बात पर डांट रहा था और warisha मुंह फुलाए कभी उसे देखती तो कभी अपनी मिट्टी से भरे हाथों को देखती। भाभी, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। बच्चों को देखते रुखसाना बेगम किसी गहरी सोच में मुब्तला बोली। जब पास ही बैठे आदिल और अहमद सुल्तान भी उनकी तरफ मुतवज्जा हुए। हाँ हाँ बोलो भाभी, मुझे आपकी फेरी अपने बेटे के लिए चाहिए। वो सीधी मुद्दे पर आई थी। आमना बेगम उनकी बात सुनकर खुशी से फूली ना समा रही थी। ये भी कोई कहने की बात है रुखसाना, मैं तो खुद चाहती हूँ। उन्होंने खुश दिली से कहा, आप दोनों को तो कोई एतराज़ नहीं। रुखसाना सामने बैठे अपने शौहर और देवर को देखते धीमी आवाज़ में पूछ रही थी। नहीं भाभी, हमें क्या एतराज़ होगा, बल्कि मुझे तो मेरी बेटी के लिए आपके शहजादे जैसा ज़ायान ही बेहतर लगता है। वो अपनी खुशी का इजहार करती जब बाहर खड़ा गार्ड्स लहूलुहान होकर उनकी चेयर के नज़दीक आ गिरा। आमना बेगम के मुंह से दिल खराश चीख निकली। चूँकि रुखसाना बेगम ने हवेली में हमेशा यही सब कुछ देखा था, इसीलिए वो खामोश थी, मगर हैरत के पहाड़ उनके सर पर टूटे जब सामने खड़े वली शाह को देखा। भाई आप यहाँ अंदर जाओ, भाभी आप भी जाए बच्चों को लेकर, कोई नहीं कहीं नहीं जाएगा, अगर कोई अपनी जगह से हिला तो जान से हाथ धो बैठेगा। वली शाह ने गज़बनाक तेवरों में कहा, तुम्हारी लड़ाई मुझसे है वली शाह, औरतों और बच्चों को जाने दो। आदिल सुल्तान इसके सामने आ खड़ा हुआ। लड़ाई नहीं आदिल सुल्तान, तुमने जो किया है उसके बाद हमारी तुम्हारी दुश्मनी है और कभी ना ख़त्म होने वाली, और आज इस दुश्मनी को मैं ख़त्म करके रहूँगा। वली शाह ने उसके सर पर गन रखी। नहीं भाई, ऐसा मत करे, वो शौहर है मेरे। रुखसाना भागती हुई आदिल सुल्तान और वली शाह के सामने आ गई। आगे से हट जाओ तुम, पहले तुम्हारे शौहर से निपट लो, फिर तुम्हें देखूंगा। पागल हो गई हो तुम, जाओ अंदर, रुक मैं संभाल लूंगा यहाँ सब कुछ। उसकी बाजू को थामे आदिल सुल्तान ने उसे साइड करना चाहा, मगर रुखसाना के कदम वहीं के वहीं जम गए। नहीं आदिल, सब मेरी वजह से हुआ है, आपको मारना है ना भाई, मुझे मारे, गलती मेरी है, मेरे शौहर की नहीं। आदिल के सर से उसका गन वाला हाथ हटाए रुखसाना अपने सर पर रख चुकी थी। रुक, पागल हो गई हो, हटो सामने से। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा, ज़यान का क्या होगा? जाओ अंदर। अब की बार वो चीख पड़ा। अहमद सुल्तान आमना के पीछे और आदिल सुल्तान के साथ खड़े थे। इतनी तेज़ आवाज़ पर रोती warisha ने आमना के पल्लू में अपना आप छुपाना चाहा। जब ज़यान उसको अपने साथ लगा तो चुप करवाने लगा। समझ नहीं आ रही आप लोगों को मेरे बाबा क्या कह रहे हैं, चले जाए आप यहाँ से, मेरी फैरी को डर लग रहा है आपसे। रोती warisha को साथ लगाए दस साल का ज़ायान हैदर अपने बाबा के सामने आए वली शाह के आगे डट कर खड़ा हो गया। वली शाह ने इस छोटे से लड़के की बहादुरी पर दंग खड़ा था। जी ज़ायान, ज़ायान पीछे। अरे ऐसे कैसे पीछे? रुखसाना उसको पीछे करती इससे पहले ही वली शाह ने उसके बाजू पकड़े अपनी तरफ खींच लिया। नहीं भाई, मेरे बेटे को छोड़ दे, मेरा ज़ायान इसे छोड़े, छोड़ो मेरे बेटे को वली शाह, वरना, वरना क्या आदिल साहब? हाँ वरना क्या। वली शाह ज़ायान का हाथ छोड़े आदिल के गिरेबान को पकड़ गया। तभी ज़ायान और warisha का हाथ थामे आमना अंदर की तरफ भाग गई। पीछे हटो वलीद शाह, ये क्या ड्रामा लगा रखा है? ऐसे ही किसी के घर में घुसकर हाथापाई करने का मतलब जानते हो? ये तुम्हारी हवेली नहीं है, यह हमारा इस्लामाबाद है। एक कॉल और सारी ज़िंदगी के लिए जेल में बैठ के चक्की पीसोगे। अहमद सुल्तान इंतहाई गुस्से से दहाड़े थे। वली शाह के हाथ आदिल के कॉलर से झटक चुके थे। तुम, तुम लोग मुझे जेल भेजोगे? जिंदा बचोगे तो जेल भेजोगे ना? वली शाह ने गन आदिल के सर पर तानी, मजबूरन अहमद सुल्तान को पीछे होना पड़ा। नहीं नहीं, छोड़ो इसे, गन हटाओ। वली शाह तुम गलत कर रहे हो। भाई भाई छोड़ देने प्लीज़ भाई। हाथ जोड़े गिड़गिड़ाती कभी रुखसाना तो कभी अहमद सुल्तान उनकी मन्नतें कर रहे थे, मगर वली शाह के सर पर जैसे खून सवार था। वो अभी ट्रैगर दबाता जब आदिल ने गन उसके हाथ से चपटी। अभी वो गिरफ्त मजबूत करता वली शाह ने उसके हाथों पर हाथ रख दी। गन अब आदिल सुल्तान और वली शाह के हाथों में थी। आदिल गन छोड़ दो, गन छोड़ दो, गोली चल जाएगी भाई, भाई खुदा का वास्ता आदिल आप। बाकी के अल्फाज उसके मुंह में रह गए। आवाज़ें आना बंद हो गई। गोली की चलने की आवाज़ पर वो सब जहाँ थे वहीं रुक गए। अहमद सुल्तान ने आदिल और वली शाह को अलग अलग किया। रुखसाना मुंह पर हाथ रख के सख्ती की हालत में वहीं ज़मीन पर बैठती चली गई। फिर धड़ाम की आवाज़ आई। गोली आदिल सुल्तान को पेट में लगी थी। वली शाह के हाथ खून से रंग गए थे। आमना गोली की आवाज़ सुनती ज़यान समेत भागती बाहर आई। आदिल, आदिल। अहमद सुल्तान के आगे आते उसके करीब घुटनों के बल बैठे वो फिर बाहर गाड़ी की तरफ भागे थे। रुखसाना ट्रांस की कैफियत में आदिल को कभी फर्श, फर्श पर पड़े उसके खून को देख रही थी। कुछ ही लम्हों बाद इस खामोश फिजा में तेज थप्पड़ की आवाज़ गूंजी। रुखसाना का सख्ता टूटा, इसने नजरें उठाई जहाँ सुभान शाह गैस व गुज़ब के आलम में वली शाह का गिरेबान दबोचे खड़े थे। एक के बाद एक कई इकट्ठे चार थप्पड़ उसके चेहरे पर रसीद की। मैंने मना किया था यहाँ आने से, मना किया था उसकी ज़िंदगी में दखल अंदानी, अंदाजी करने से। तुम क्या सोच के तुमने मेरे हुक्म की नाफरमानी की वली शाह? उन्होंने एक थप्पड़ मजीद उसके चेहरे पर लगा दिया।
इन्हें गाड़ी में बिठाओ जल्दी भाभी, बैठिए गाड़ी में। अहमद सुल्तान इन सबको लिए हॉस्पिटल की तरफ रवाना हुए। जब सुबहान शाह और मलाइका बेगम भी गाड़ी में बैठते उनको फॉलो करते हॉस्पिटल पहुंच गए। उसके कंधे पर हाथ रखे हसीब ने हसीब ने उसे दिलासा देना चाहा। ज़ैन ने गहरी सांस भरते सर इस बात में लाया और फिर बात जारी रखी। पेशेंट की हालत काफ़ी क्रिटिकल है, आप इनके लिए दुआ करें। रुखसाना के आंसू ज़ारो कतार बह रहे थे जब आमना उसे चुप कराने में हलकान हो रही थी। अहमद सुल्तान ज़यान का हाथ में अपनी जगह परेशान खड़े थे। यूं अचानक उनकी हंसती बसती ज़िंदगी उजड़ गई। उसका दिल चाहा वो धाड़े मार मार कर रोए। वो दोनों भागते हुए अंदर दाखिल हुए जहां वो बारह बरस बाद अपनी बेटी को देखकर जैसे जी उठी थी, मगर उसकी उजड़ी बिखरी हालत इन दोनों के दिलों पर गिरा गुजरी। वो आगे आते जब रुखसाना ने नज़र उससे फेरी जहाँ सुबहान शाह और मलाइका शाह खड़े अपने जिगर के टुकड़े को नज़रें भर के देख रहे थे। एक ही तो बेटी थी उनकी, क्या हो गया था? वो इसकी बात मान लेते तो आज वो अपनी घर खुश होती और इनका बेटा भी बदले की आग में ना जलता, मगर क्या हुआ, सब बर्बाद हो गया। इसके आंसुओं में रवानी दर आई। अपने भरे वजूद को संभालते वो माँ बाप की तरफ बढ़ी जब अचानक कदम रुक गए। पीछे आते वली शाह को देख रुखसाना की आंखों के सामने कुछ देर पहले का मंजर घूमने लगा। आप सब यहाँ क्यों खड़े? इन तीनों को बारी बारी देखते रुखसाना खाली नज़रों से उन्हें देखते बोली। आमना को वही ज़यान के पास छोड़े अहमद सुल्तान उनके पीछे आए। आप क्या देखने के लिए आए हैं अब्बू? क्या आपको बहुत दुख है? और आप अम्मी क्या देख रही है ऐसे मुझे? अरे आप दोनों तो खुश हो जाएं, आप लोगों का बदला पूरा हो गया, आप लोगों की ख्वाहिश पूरी हो गई। एकदम वो चीख पड़ी। सुबहान शाह और मलाइका बेगम चुपचाप खड़े उसके बदले रूप को देख रहे थे। ज़िंदगी में पहली बार उनकी बेटी ने इतनी ऊंची आवाज़ में बात की थी। अरे भाई वहाँ क्यों खड़े, इधर आइए ना। इनकी साइड से होती रुखसाना वली शाह तक पहुंची। देखिए आपकी बहन बर्बाद हो गई, जाएं जश्न मनाएं, आपकी खोई इज्जत लौट आई है, आपकी बहन के शौहर को मार कर आपकी इज्जत वापस आ गई भाई। वली शाह के बाजू को झंझोड़ते वह ज़ियानी अंदाज में चीख कर बोल रही थी, बेटा मेरी बच्ची अल्लाह इसे ज़िंदगी देगा, तुम क्यों? कौन सी ज़िंदगी अम्मी, कौन सी ज़िंदगी? उनकी तरफ मुड़ते हुए चीख पड़ी। आपके बेटे ने छीन ली ज़िंदगी अम्मी, आपके बेटे ने सब बर्बाद कर दिया। अपनी झूठी अन्ना की तस्कीन के लिए वो हाकिम बन गया, मेरा वो खुदा बन बैठा, वो बदल बदले लेते फिर रहा था। अम्मी मैं कहाँ जाऊंगी, अगर आदिल को कुछ हो गया तो मैं क्या करूँगी अब्बू? अब्बू आप बताएं मैं क्या करूँगी? मेरा बेटा इसका क्या कसूर, मेरा क्या कसूर? सिर्फ यही कि मैंने पसंद की शादी की। पसंद की शादी तो इस्लाम में भी देता है ना अब्बू। आंसू टिप टिप करते रुखसाना के हाथों पर गिर रहे थे जब वो खुद रोती उनके हाथों को पकड़े बच्चों जैसे पूछ रही थी, बोले ना चुप क्यों है? बोले अब कहाँ गए आपके फैसले, अब कहाँ गई आपकी बातें, अब कुछ नहीं कहेंगे क्या आप अपने बेटे को? क्या आपके सारे उसूल सारे फैसले सिर्फ बेटियों के लिए थे? बोलते क्यों नहीं अब्बू?
इनके हाथ पकड़े वो रोती उन्हें पुकार रही थी, जो सर झुकाए खड़े अपनी बेटी की तकलीफ महसूस करते आंसू बहा रहे थे। अब अब कोई नहीं बोल रहा, कोई कुछ नहीं बोल रहा। वो रोती ज़मीन पर बैठती चली गई। मलाइका बेगम फ़ौरन से भागती अपनी बेटी के पास बैठी थी। अम्मी देखे ना, अब अब्बू भी कुछ नहीं बोल रहे। उन्होंने मुझे खुद से अपनी मोहब्बत से आपसे सबसे आग कर दिया। मैं सब्र करती रही। मैंने क्या बिगाड़ा था आप लोगों का अम्मी? भाई ने क्यों मेरी ज़िंदगी उजाड़ दी? उनके कंधे पर सर रख के वो धाड़े मार मार कर रो दी। इसे कुछ नहीं होगा, अल्लाह अच्छे लोगों के साथ कभी बुरा नहीं करता। रोती बिलखती रुखसाना ने सर उठाए अपने अब्बू की तरफ देखा, जो नम आंखों से उसे देखते उसके सर पर हाथ रखे पर शफ़क़त अंदाज में कह रहे थे, ठीक है अब्बू, आज ये भी मान लेती हूँ मैं, मगर मेरी एक बात आप लोगों को याद रखिएगा, मेरे आदिल मेरा सब कुछ है। अगर इन्हें कुछ हुआ तो मैं आपके बेटे को कभी माफ़ नहीं करूँगी। मुझे बेसुकून करके आपका बेटा भी कभी सुकून से नहीं रह पाएगा। बोलते उसकी हिचकी बन गई। वो दोनों चुपचाप सुन रहे थे। वलीशा जब से मुट्ठियाँ बीचे वहाँ से वॉकआउट कर गया। ऐसी हालत में तुम्हारा रोना परेशान होना सही नहीं है बच्चे, चुप हो जाओ, आदिल ठीक हो जाएगा, ऐसे कुछ नहीं होगा। इन्हें मेरे लिए अपने बच्चों के लिए ठीक होना पड़ेगा अम्मी, अगर उन्होंने उनको कुछ हुआ तो मैं भी मर जाऊंगी। मम्मा प्लीज़ मत रोए, कुछ नहीं होगा बाबा को, प्लीज़ मम्मा चुप हो जाए वरना परी बीमार हो जाएगी। कब से खामोश बैठा ज़ायान उनके पास आया और अपनी छोटे छोटे हाथों के प्याले में उसका चेहरा भरे भीगे लहजे में कहने लगा। वो बहुत शरारती था, जिस पर आमना ने उसका कहा था कि अगर वो अपनी मम्मा को तंग करेगा या वो रोएगी तो इनकी आने वाली परी बीमार हो जाएगी, जिस खदशे के बरक्स अब वो कैसे भी करके अपनी मम्मा को रोने से मना करना चाहता था। रुखसाना समेत सुभान शाह मलाइका बेगम भी इस इतने से बच्चे की माँ के लिए फिक्र देख निहाल हो रहे थे। भाभी, रुखसाना समेत वो सब अहमद सुल्तान की आवाज़ पर मुड़े। भाभी मुबारक हो, भाई ठीक है, अल्लाह ने हमारी सुन ली। वो खुशी से चहकते ज़ायान को गोद में उठाए चूमने लगे। आप सच कह रहे हैं ना भाई, वो अब ठीक हैं? जी भाभी बिल्कुल ठीक सही है, आई मैं उनसे मिलाता हूँ आपको। रुखसाना बेगम इनके साथ जाती जब मलाइका बेगम ने उसका हाथ थाम लिया। हवेली नहीं आओगी? उनके लहजे में शर्मिंदगी के साथ दुख भी था। अगर आदिल ने इजाज़त दी तो ज़रूर आऊँगी अम्मी। उसके जवाब पर वो गमगीन हुई। बच्ची ठीक कह रही है बेगम, अपने शौहर की मर्ज़ी के बगैर इसे कदम कोई नहीं उठाना चाहिए। सुभान शाह ने इन्हें दुखी होते देख फ़ौरन से कहा, अब्बू। इसकी आंखें भर आई। सुभान शाह उसे गले से लगाते रो पड़े। तुम फिक्र ना करना, मैं वलीद को समझाऊंगा, अब वो ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा। इनके यकीन दिलाने पर रुखसाना इस बात में सर हिलाती दोनों से आखिरी बार मिलकर इस रूम में चली गई जहां आदिल को शिफ्ट किया गया था। मगर यार मुझे समझ नहीं आती, अगर तेरे दाजी और बी जान को कोई मसला नहीं था तो फिर तेरे मामू को कौन सी आग लगी हुई थी? इनकी बहन ने उनकी मर्ज़ी के बगैर अपनी मर्ज़ी से शादी की, ये बात उन्हें बेसुकून सुकून से रहने नहीं दे रही थी। गहरी सांस भरते ज़ैन ने टाई की नॉट ढीली की और सोफे की पुश्त से टेक लगाई। दिन गुजरते गए, बाबा बिल्कुल ठीक हो चुके थे, सब कुछ फिर से मामूल पर आ चुका था। बाबा ने वलीद मामू के खिलाफ कोई केस नहीं किया था और अब मज़ीद इनका ये अपना तमाशा नहीं बनाना चाहते थे। मम्मा के साथ कभी भी दाजी और बीजान से फ़ोन पर बात कर लिया करते थे। वलीद मामू ने फिर कोई वैसी हरकत नहीं की। बीजान ने मुझे बताया था कि उनका एक पोता है जो मुझसे कुछ साल ही छोटा है। उसका नाम safyaan warisha है और जब भी उसके बारे में बात करती थी तो कॉल कट कर देता था। मुझे वलीद मामू के साथ साथ इनके बेटे से भी नफ़रत होने लगी थी। फिर वक्त का पहिया चलता गया और वो दिन आया जिस दिन मेरा और warisha का निकाह था। इस दिन warisha की बर्थडे थी। वो छः साल की हो चुकी थी। सबकी मुतर्शका पर हाँ पर मेरा और warisha का निकाह होना था, जिसमें हम सिर्फ फैमिली वाले थे। warisha ने केक कट किया, सबने इसे गिफ्ट दी। तब मम्मा उसके पास गई। Happy birthday fairy. Thank you चाची। इसी के अटक अटक बोलने पर रुखसाना बेगम मुस्कुरा दी। मेरा गिफ्ट? इसने अपने छोटे छोटे हाथ आगे किए। जब रुखसाना बेगम ने zayan का हाथ इसके हाथ में रख दिया। नहीं, मुझे गिफ्ट चाहिए, zayan नहीं। अपनी फेरी को गिफ्ट भी दोगी, मगर आज मैं आपको अपना शहजादा भी दे रही हूँ। आज से zayan Haider सिर्फ warisha सुल्तान का है। आज से zayan सिर्फ आपका दोस्त होगा। नहीं, मुझे zayan नहीं चाहिए। सर दाएं बाएं हिलाते वो गफी से बोली। अरे क्यों नहीं चाहिए मेरी प्रिंसेस को? zayan तो इतना अच्छा दोस्त है आपका। अहमद सुल्तान इसे गोद में बिठाते प्यार से पूछने लगे, जबकि दूर खड़ा zayan मुस्कुराते अपनी छोटी सी फेरी की बातें बहुत मज़े से इंजॉय कर रहा था। zayan मुझे ऐसे करता, मुंह के जाविये बिगाड़ती वो zayan को देखते बता रही थी। warisha ने प्रॉपर अहमद सुल्तान के कान खींचते बताया था, जिस पर आदिल के साथ अहमद सुल्तान का भी कहका बेसाख्ता था। अच्छा अब नहीं करेगा zayan ऐसे, आप इससे दोस्ती कर लो। प्रॉमिस? पक्का प्रॉमिस। क्यों फेरी? रुखसाना बेगम ने उसके बाल सहलाते प्यार से कहा और फिर सादगी से इन दोनों का निकाह जैसे पाक बंधन में बांध दिया गया। मतलब मेरे भाई हमारी भाभी बचपन से ही नखरेली वाली थी। हाँ, zayan हंस दिया। वो सबकी लाडली थी तो मैं उसके लाड उठाता था। मम्मा, पापा, चाचू, चाची, वो सबको तंगी के नाचना चाहती थी। ज़रा सा कोई चीज़ लेट हो जाती तो वो रोने बैठ जाती या मुंह फुला लेती। और सबसे ख़ास बात जो थी, गुस्सा किसी का भी होता, इसे गुस्सा निकालने के लिए zayan Haider ही चाहिए होता था। वो मेरे बाल खींचा करती गुस्सा निकालने के लिए। कभी अपने छोटे छोटे दांत मेरी बाजुओं में गाड़े मुझे चीखने पर मजबूर कर दी। इन खूबसूरत यादों को याद करते वो दिलकशी से मुस्कुराने लगा। आ तो मतलब तुझ पर अब भी से नहीं, बचपन से जुल्म हो रहे हैं। वो काफ़ी सीरियस अंदाज में बोला, मगर चेहरे पर बिखरी शरारत थी। मुस्कुराहट देख zayan भी सरस बात में ही हंस दिया। हमारे निकाह के कुछ दिन बाद ही चाचू चाची और warisha को लाहौर इनकी नानू की तरफ जाना पड़ा। उस दिन warisha मुझसे नाराज़ थी क्योंकि उसे मैंने बहुत बुरी तरह डांटा था। वो मुझसे बात नहीं करना चाहती थी। जब ये सब मामा ने देखा तो उसे अपने पास बुलाया। फेरी क्या हुआ, आप zayan से बात क्यों नहीं कर रही? चाची zayan ने मुझे कहता है सर पर दुपट्टा करो, मैं भूल गई, फिर zayan ने मुझे मारा।
इसलिए मैं ज़ायान से नाराज़ हूँ। warisha को वो तीन जुमले बताने में कोई आधा घंटा लगा था, जब रुखसाना बेगम हैरत से उसकी बातें सुन रही थी। अच्छा आप जाओ खेलो, मैं उसे समझाऊंगी, अब आपको नहीं मारेगा। उसका माथा चूमती रुखसाना बेगम अपना भारी भरकम वजूद संभाले अपने शहजादे के कमरे में गई, जहां वो बैठा पढ़ाई कर रहा था। ज़ायान जी मम्मा आए, यहाँ बैठे, आपको कोई काम था? मुझे आवाज़ दे देती, आप खुद क्यों आई? वो सिर्फ ग्यारह साल का था और इनका ख्याल बड़ों जैसा रखता था। मैं ठीक हूँ ज़ायान, आप यहाँ आए, मेरे पास बैठे, मुझे आपसे बात करनी है। जी मम्मा। उनके पास ही सोफे पे बैठे ज़ायान ने प्यार से उनकी कुल कायनात को देखा। आपने warisha को डांटा? जी मम्मा, थोड़ा सा डांटा। वजह क्या थी ज़ायान? वो तंग कर रही थी मम्मा, बस इसलिए। इसे झूठ कहा। आपने दुपट्टा ओढ़ने के लिए कहा और warisha ने ऐसा नहीं किया, आपने उसे डांट दिया। मैं सही कह रही हूँ? उन्होंने इसकी तरफ देखा, जो इन्हें देखता बिल्कुल भी शर्मिंदा नहीं लग रहा था। जी। एक लफ्जी जवाब पर रुखसाना बेगम को हैरत का झटका लगा। बेटा वो अभी सिर्फ छः साल की है। वो लड़की है मम्मा, चाहे छः साल की हो, छः साल की ही क्यों ना हो। इन पर हैरत का पहाड़ टूटा। वो अपनी उम्र से बड़ी बातें कर रहा था। आपको ये बातें कौन सिखाता है ज़ायान? इनका लहजा सख्त हुआ। मैं कुरान पाक पढ़ता हूँ मम्मा, तर्जुमा भी पढ़ता हूँ। माँ के लहजे में सख्ती महसूस करते वो मुस्कुराया। मैंने इसे छोटा सा हिजाब ला कर दिया था मम्मा कि जब भी वो बाहर निकले इसे ओढ़ कर निकले। मैंने उसे कितनी बार ये बात समझाई भी। वो अभी इस बातों के लिए बहुत छोटी है ज़ायान, आप क्यों नहीं समझ रहे? मैं जानता हूँ मगर मम्मा मैं इसे अभी इसकी सब आदत डालना चाहता हूँ ताकि जब वो बड़ी हो तो इसे मालूम हो कि अच्छी लड़कियाँ खुद को छुपा कर रखती हैं। इन्हें महज ग्यारह साल के बच्चे से ऐसी गुफ्तगू की उम्मीद हरगिज़ नहीं थी। आप फिक्र ना करें, मैं उसे मना लूँगा। कब? वो नाराज़गी से पूछ रही थी। जब वो वापस आ जाएगी तो मैं उसे पक्का मना लूँगा। अपनी मम्मा का हाथ चूमते मुस्कुरा दिया, जब रुखसाना बेगम भी जी जान से मुस्कुरा उठी। मेरा समझदार बेटा, warisha भी मुझे बहुत अजीज़ है। ज़ायान इसका हमेशा ख्याल रखना, न जाने क्यों मगर वो ये बात बोलने से खुद को रोक ना सकी। प्रॉमिस मम्मा। इनका हाथ थामे वो लॉन्ज में आया, जहाँ warisha, आमना बेगम और अहमद सुल्तान जाने के लिए तैयार खड़े थे। बहुत जल्द मुलाकात होगी इंशाअल्लाह भाई, ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। फैरी को अल्लाह हाफिज़ कहते ज़ायान ने उसके गाल खींचे, जिस पर वो मुंह बनाती आमना के कंधे से लगी आंखें मूंद गई। इसने गहरी सांस ली और आंखें खोल दी, मगर वो वक्त कभी ना आया। सब कुछ वक्त के साथ चल पड़ा, मगर ना warisha वापस आई और ना ही ज़ायान अपनी माँ का वादा पूरा कर सका। मैं उसे कभी नहीं मना पाया। इतने ज़ब्त के बावजूद भी उसकी आंख से दो मोती टूट कर गाल पर लुढ़के दाढ़ी में जब सो गए। आखिर ऐसा क्या हुआ था ज़ायान? उसके कंधे पर हाथ रखे हसीब की आवाज़ भारी हुई थी। उनके जाने के एक दिन बाद ही मम्मा की तबीयत ख़राब हो गई। बाबा इन्हें लेकर हॉस्पिटल के लिए निकले थे। बाबा ने रास्ते में चाचू को कॉल कर दी कि हम मम्मा को हॉस्पिटल लेकर जा रहे हैं। अभी हम रास्ते में ही थे कि बाबा को महसूस हुआ जैसे कुछ गाड़ियां हमारी कार को फॉलो कर रही हैं। उनको अंदेशा लाहक हुआ। उन्होंने चाचू को कॉल की।
हेलो भाई, भाई मुझे लगता है कुछ गलत होने वाला है। भाई मेरी बात सुने, मेरी बीवी और बच्चों का ख्याल रखिएगा। मेरे बाद में ये जिम्मेदारी आपको दे के जा रहा हूँ। हुआ क्या है आदिल, क्यों ऐसे बोल रहे हो? कुछ हुआ है? वली शाह, क्या उसने? अहमद सुल्तान आगे कुछ बोलते उनके कानों में ज़ोरदार धमाके की आवाज़ पड़ी। आदिल सुल्तान की गाड़ी पर चारों तरफ से अंधाधुंध फायर होने लगी। गाड़ी उलट चुकी थी। हेलो आदिल, हेलो, तुम सुन रहे हो? आदिल मेरे भाई क्या हुआ है? जवाब दो भाई। वो बोलते रह गए मगर दूसरी तरफ से कोई जवाब वसूल नहीं हुआ। तकरीबन तीन घंटे बाद वो हॉस्पिटल पहुंचे जहां से उन्हें कुछ देर पहले कॉल आई थी। डॉक्टर, डॉक्टर, मैं आदिल सुल्तान का भाई अहमद सुल्तान हूँ। वो हकलाते बेरब्त बोल रहे थे। जहन में उठते कई बुरे ख्याल इनकी जान को आ रहे थे। जी सर, आपको भला यहाँ कौन नहीं जानता, मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हम आपके भाई को नहीं बचा सके। डॉक्टर की आवाज़ कदरे धीमी हुई। अहमद सुल्तान को झटका लगा, आंखों में नमी उतरने लगी। उन्हें बस डॉक्टर के होंठ हिलते नजर आ रहे थे। आसपास से बेखबर वो ज़मीन पर बैठते चले गए। वो वही लम्हा था। अहमद सुल्तान अपने भाई का नाम लेते बिलख बिलख कर रो दिए। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही तो रिश्ता था उनके पास, वो भी छीन गया था। वो रोते रोते ज़मीन पर मुख के रसीद करने लगे। जब अपने कंधे पर मानूस सा लम्स महसूस करते उन्होंने सुर्ख भीगी आंखें उठाई, जहां रोता हुआ ज़ायान खड़ा उन्हें देख रहा था। ज़ायान मेरे बच्चे। हॉस्पिटल के वार्ड में इन दोनों के रोने की आवाज़ें गूंजने लगी। एक भाई अपने भाई की मौत पर रो रहा था तो दूसरा अपने बाबा की दूरी पर। ज़ायान, मम्मा कहाँ है? वो मुझे बताओ, वो कैसी है? इससे अलग होते उन दोनों हाथों को थामे इन्हें अपने भाई के आखिरी अल्फाज याद आए थे, जिसके तहत उन्होंने अब जिम्मेदारी उठानी थी। आंसू साफ करते ज़ायान ने इस वार्ड की तरफ इशारा किया जो उसकी माँ ज़ेर इलाज थी। वो भागते इस वार्ड की तरफ गए, डॉक्टर को बुलाया। मेरी भाभी डॉक्टर, अल्लाह का शुक्र है सर कि इन्हें कोई गोली नहीं लगी, मगर सर के पिछले हिस्से में कांच के कुछ टुकड़े अंदर तक घुस चुके हैं और इस पर अब इनकी प्रेगनेंसी। फेरी फेरी डॉक्टर बच्चा वो ठीक है? इतनी परेशानी में तो इनकी हालत तक भूल गए थे। सर इनका ऑपरेशन चल रहा है, बच्चे की हालत भी नॉर्मल है, मगर माँ की कंडीशन बहुत नाजुक है। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे, आप बस दुआ करें। शिकस्ता कदमों लिए वो वापस सोफे पर ज़ायान के पास आ बैठे जो किसी गहरी सोच में था। मैं बदला लूँगा चाचू। इसकी सरगोशी पर अहमद सुल्तान ने धीरे से सर उठाया। तुम जानते हो वो लोग कौन थे? हाँ, वली शाह। इसने मामू नहीं कहा था। इतनी सी देर में अहमद सुल्तान को वो अपनी उम्र से काफ़ी बड़ा लगने लगा। तुम क्या कहना चाहते हो ज़ायान? वो कोई जवाब देता जब वो दोनों भागे भागे अंदर आए थे। मेरी बच्ची का है वो? और आदिल, ज़ायान कुछ तो बोलो बेटे आप। आदिल अब इस दुनिया में नहीं रहा, भाभी का अंदर ऑपरेशन चल रहा है। हारे हुए लहजे में कहते वो हंस दिए, जबकि सुभान शाह और मलाइका बेगम इसका रवैया देखकर हैरान थे। ऐसे क्यों बात कर रहे हो? आप लोगों को यहाँ किसने बुलाया? इनका सवाल नज़रअंदाज करते अहमद सुल्तान ने अपना सवाल किया। हमें ज़रूर आपके बेटे ने बताया होगा, आखिर ये सब इसका ही तो किया धरा है। सुभान शाह जवाब देते वो खुद ही जवाब देते फिर से तंज़िया हंसे। क्या कहना चाहते हो तुम अहमद सुल्तान? मैं अभी हवेली से यहाँ आ रहा हूँ, ऐसा इल्ज़ाम लगाने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? वो जो अभी गाड़ी पार्क करके आया था एकदम सुल्तान अहमद पर चढ़ दौड़ा। वहाँ मौजूद किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। चुप हो जाओ सब। सुभान शाह की रौबदार आवाज़ पर सब अपनी जगह रुक गए। गिरेबान छोड़ दो अहमद वलीद का। शाह।
उनकी आवाज़ पर वली शाह इनका गिरबान झटकते पीछे जा खड़े हुए। सब लड़ने में मसरूफ़ थे, जबकि ज़ायान हैदर दूर अकेला बैठा मुंह लटकाए अपनी ही दुनिया में मगन था। जब मलाइका बेगम उसके पास जाकर बैठी, इनको मैंने यहाँ बुलाया है चाचू, बाबा के बाद यही लोग हैं जिन्होंने हमारा ख्याल रखना है। मैं चाहता हूँ कि मैं और मम्मा परी इनके साथ हवेली में रहें। वो ठहर ठहर कर अपनी बात मुकम्मल कर गए। सुबहान शाह की तरफ देखने लगा। ऐसा नहीं, वो तुम्हारी हवेली है, तुम आ सकते हो जब तुम्हारा दिल चाहे। वली शाह के अल्फाज मुंह में ही रह गए। सुबहान शाह की इजाज़त के बाद वो अब क्या बोलते, मगर गुस्सेली निगाह ज़ायान हैदर पर डालना नहीं भूला, जिस पर ज़ायान हैदर ने वापस से तंज़िया नज़रों से इन्हें देखते रुख मोड़ लिया। भाभी, वो बच्चे वहाँ नहीं जाएंगे। भाई मुझे इनकी जिम्मेदारी सौंप कर गए हैं, मैं अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटूंगा। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है चाचू, और मैं ऐसा नहीं चाहता, इसीलिए आप प्लीज़ मुझे और मम्मा को यहाँ रुकने पर मजबूर मत करें। इसने इंतहाई अदब से कहा। इसके अचानक बदले रवैये पर अहमद सुल्तान बेहद हैरत और परेशानी का शिकार थे। फिर तुम वहाँ गए? हसीब ने सवाल किया। हाँ, अनोशे की पैदाइश के बाद हम तीनों हवेली चले गए। हम सब इसी रात हवेली निकल गए, मगर वलीद मामू इस फैसले से बिल्कुल राज़ी नहीं थे। मगर तुमने अचानक वहाँ जाने का फ़ैसला क्यों किया? हसीब मश्तिल हुआ। मुझे मेरे बाबा के कातिलों तक पहुँचना था और इसके लिए ज़रूरी था कि मैं उनके दरमियान रहूँ। मगर मगर क्या? मगर ये मेरी ज़िंदगी की पहली गलती थी जिसकी गिल्ट से मैं आज भी नहीं निकल पाया। आंसू की रफ्तार में तेज़ी आ गई। हसीब को इस पर तरस आने लगा। चाचू ने हमसे सारे रिश्ते तोड़ दिए। मैं warisha से मिलना चाहता था, मगर उन्होंने ऐसा नहीं होने दिया। मगर फिर भी दिल मार कर वहाँ रहता रहा क्योंकि मुझे सच्चाई जाननी थी। वक्त गुजरता गया, मम्मा वैसी ही बेसुध बिस्तर पर लेटी रही। वो कोमा में चली गई थी। पाँच साल गुजर गए, मम्मा वैसी ही दुनिया से बेगाना रही। इन्हें तो अपनी बेटी की परवाह भी नहीं थी। बाबा को तीन गोलियां लगी थी जिसकी वजह से वो हमारे सामने ही दम तोड़ गए। मम्मा की नज़रों ने सब देखा, फिर इनकी आंखें बंद कर गई और वही मैं अकेला तन्हा अनूशे को संभाल रहा था। जब मम्मा उठेगी तो इन्हें बताऊंगा कि मैंने अपनी फेरी का ख्याल रखा। इस सब में हसना बी ने हमारी बहुत हेल्प की, वो बहुत अच्छी थी। safyaan शाह वलीद मामू का बेटा, वो भी बहुत अच्छा है। मेरी सोच से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो अपनी खुद गर्ज बाप की तरह नहीं था। वो अनूशे में काफ़ी इंटरेस्ट लेता था। उसको संभालना, उसके साथ खेलना। उसकी मम्मा भी बहुत अच्छी थी। सब अच्छे थे सिवाय वक्त और वलीद शाह के। उस दौरान मैं हवेली से कभी बाहर नहीं निकला। सारा दिन अनूशे के साथ गुजारता और रात सर्द खाने में। उसके होंठ पर ज़ख्मी मुस्कुराहट उभरी। सर्द खाना मतलब? हसीब को शौक लगा। मामू को नफरत थी अपनी बहन से, इनके बच्चों से। पहले उन्होंने बाबा का दिया नाम छीना, मेरा नाम सैयद अरशान असफन शाह रख दिया। फिर तरह तरह के जुल्म नौकरों के बावजूद वो मुझसे काम करवाते, छोटी सी गलती पर मारते, फिर दिल नहीं भरता तो सारी रात सर्द खाने में छोड़ देते और फिर सुबह दाजी सुबहान शाह के उठने से पहले मेरे कमरे में छोड़ जाते। मुझे अपनी कोई फ़िक्र नहीं थी क्योंकि ज़िंदगी ने मुझे इतनी सी उम्र में इतने दुख दे दिए थे कि जिसके आगे मुझे अपनी तकलीफ़ें महसूस ही नहीं होती थी। फ़िक्र तो सिर्फ अनूशे की थी, मगर खुदा का शुक्र था मेरी गैर मौजूदगी में safyaan शाह और हसना भी उसका ख्याल रख लेती थी। और और सारा दिन भी जान मलाइका बेगम के पास होती थी। अनुषा और safyaan का निकाह करवा दिया गया। मुझे कोई एतराज़ नहीं था क्योंकि वो अनोशे से बहुत मोहब्बत करता था, करता है। मगर zayan तूने तो कहा। हसीब को तो फिर कन्फ्यूज़न हुई। सब्र सर इस बात में हिलाते इसने हसीब को रोकने का इशारा किया। वो पाँच साल की थी तब मैंने उसे रोज़ मम्मा के पास लेकर जाता था, इनसे बातें करता था, फिर वापस ले आता था। फिर एक दिन उसकी तबीयत ख़राब हो गई, वहाँ बहुत इलाज करवाया, मगर डॉक्टर ने कहा उसे शहर ले जाए। मैं safyaan और मामू से इसे इलाज के लिए इस्लामाबाद हॉस्पिटल में ले आए। वो बहुत बीमार हो गई थी। डॉक्टर ने कहा उसका बचना नामुमकिन है क्योंकि उसकी देखभाल उसकी माँ ने नहीं की, इसीलिए वो बहुत कमज़ोर है, इसके बचने के चांस बहुत कम थे। फिर मैंने safyaan शाह को रोते देखा, वो महज आठ नौ साल का था। इसने लंबी लंबी नमाज़ें पढ़ी। मैंने इसे अनोशे के लिए रोते तड़पते देखा था, मगर वहाँ भी किस्मत ने मुझे धोखा दे दिया। हम डॉक्टर के बाहर आने का इंतज़ार कर रहे थे जब अचानक हॉस्पिटल की लाइट्स ऑफ हो गई और फिर वो हुआ जो मुझसे मेरा बचा कुचा सब छीन ले गया। जब लाइट्स ऑन हुई तो वहाँ अनोशे नहीं थी, कोई और बच्ची थी। मैंने अपनी आंखों से देखा था वो मेरी अनोशे नहीं थी, मगर मामू ने पूरी कोशिश की कि हम उसे ना देखें और वहाँ जो बच्ची थी उसे अनोशे माना जाए, वो मर चुकी थी। यहाँ भी मामू ने चाल चली, मगर मैं और safyaan इनसे लड़ते रहे। इनकी बात पर यकीन नहीं था हमें, मगर वो कहते थे अनोशे मर गई है। खैर मुझे तो वक्त के साथ यकीन आ गया क्योंकि मुझे अनोशे कहीं नहीं मिली, मगर safyaan शाह किस्मत का मारा, इसे आज भी यकीन है कि उसकी अनोशे ज़िंदा है, वो वापस मिल जाएगी उसे। चेहरे पर हाथ फेरते zayan ने आंसू साफ किए और लंबी सांस भर के फिर से बोलना शुरू किया। कोई कैसे इतने सफाक हो सकता है? रोते हुए zayan को देख हसीब ने इंतहाई ज़ब्त से वली शाह के बारे में सोचा था। हम हवेली पहुंचे, मुझे एक और झटका लगा। मम्मा को होश आ चुका था। जब मैं उनके पास पहुंचा तो उन्होंने मुझे बहुत प्यार किया। फिर मुझे अनोशे के बारे में पूछा। पूछ तो सभी रहे थे क्योंकि मामू उसे वहीं इस्लामाबाद में दफन करके आए थे। मम्मा के बारह दफ़ा पूछने पर मैंने इन्हें बताया और फिर वो हुआ जो मेरी ज़िंदगी को अंधेरे में धकेल गया। मम्मा को जैसे मालूम हुआ कि उनकी बेटी मर चुकी है और मामू इसे दफन भी कराए हैं तो उन्होंने नम आंखों से मुझे देखा और वहीं आंखें मूंद ली और फिर वो कभी नहीं उठी। मैं चीखता रह गया, उन्हें पुकारता रहा, मगर उन्होंने अपने zayan को नहीं देखा। बाबा, अनोशे और फिर मम्मा सब छोड़ कर चले गए मुझे। मैं इन्हें कहता रहा कि मुझे छोड़ के ना जाए, मुझे उनकी ज़रूरत है। मैं इन्हें कहता रहा कि यहाँ मुझ पर जुल्म होता है, मगर वो फिर भी नहीं उठी। वो सिसक उठा। मैंने अपने ज़ख्मों से चूर बाजू उनके सामने किए, अपने जिस्म के वो हिस्से उन्हें दिखाए जहाँ मामू मामू मुझे अजियत देने के लिए जली सिगरेट लगाते थे, मगर उन्होंने आंखें नहीं खोली, उन्होंने नहीं देखा मेरी तरफ। मैं उनके हाथ पकड़े रोता बिलखता रहा। मेरा फैसला गलत साबित हुआ, मेरा सब कुछ खो गया। इस हवेली ने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया और मैं इतना बदनसीब हूँ कि आज तक ये बात साबित नहीं कर सका। वो सब मामू ने किया। वो बच्चों जैसे धाड़े मार मार कर रो दिया। हसीब को इसकी तकलीफ़ महसूस हो रही थी, मगर उसके पास अल्फाज नहीं थे जिनको वो कहता और उसकी तकलीफ़ का असर का कुछ ज़ाहिर कर पाता।
और मुझसे ज़्यादा बदनसीब तो वो माँ थी जो अपनी ही बेटी को एक बार भी नहीं देख पाई, जो उसका लम्स तक महसूस ना कर पाई। वह हसीब को देखते रोता कहने लगा और वो चली गई। मेरे अंदर से ये तकलीफ़ नहीं जाती कि मेरी माँ अपनी बेटी को एक बार गोद में ही नहीं ले सकी। उनकी तरसती आंखें तरस गई, मगर उनकी बेटी को भी छीन लिया गया। बालों को मुट्ठी में लिए वो बेबसी की इंतहा पर पहुंचा शिद्दत से रोने लगा। संभाल खुद को ज़यान, वरना मैंने अभी जाकर तेरे मामू के टुकड़े टुकड़े कर देने हैं। तू जानता है ना मैं तुझे तकलीफ़ में नहीं देख सकता। प्लीज़ मेरे भाई चुप हो जा। इसको कस के गले लगाया हसीब उसका लहजा नम पड़ा। उसका बस नहीं चला था वली शाह को जान से मार दे। मेरी ये तकलीफ़ हौक की तरह यहाँ बसी है, अव्वल तो भूलती नहीं और जब भी याद आती है तो दिल दर्द की शिद्दत से फटने लगता। कोई इतना कैसे जालिम हो सकता है हसीब, कैसे? उसके बाजू को पकड़े वो बच्चों के जैसे रोते पूछ रहा था। अल्लाह पे यकीन रखता है ना तू, तो बस सब्र कर मेरे भाई, तू देखना वो ऐसा बदला लेगा कि तेरी सारी तकलीफ़ें ख़त्म हो जाएगी। उसके आंसू पोंछते वह ज़यान को यकीन दिलाने वाले अंदाज में समझाने लगा। सर हाथों में गिराए ज़यान हैदर लंबी लंबी सांसें अंदर लेता पीछे होता सोफे से टेक लगा गया। इस दौरान safyaan शाह की वालिदा भी रज़ाए इलाही से इस दुनिया से कूच कर गई थी। दाज, दाजी बी जान को भी सब मालूम हो गया था कि वलीद मामू मुझे कैसी कैसी सज़ाएं देते रहे। उन्होंने फ़ैसला किया मैं इस्लामाबाद वापस जाऊंगा और अपनी पढ़ाई का कंटिन्यू करूंगा। वक्त गुजरता गया, मैं वापस इस्लामाबाद आ चुका था, मगर चाचू warisha चाची से कभी मुलाकात नहीं हुई। warisha को तो हमारा निकाह भी याद नहीं था, ना कभी चाचू चाची ने उसे याद दिलाया था, क्योंकि वो मेरे फ़ैसले के बाद वो निकाह भी ख़त्म करना चाहते थे। यही वजह है कि warisha को हमारे निकाह का नहीं मालूम। और फिर बहुत कुछ हुआ, चाचू ने चाची को तलाक दे दिया और उधर वलीद मामू ने दूसरी शादी कर ली। मैं तब भी किसी से नहीं मिलना, ना हवेली गया ना पैलेस। मैं warisha को कॉल्स करता था, मगर वो हर बार एक ही बात करती, तुम मुझे छोड़कर चले गए। वो मुझसे खफा थी और वक्त गुजरने के साथ साथ उसकी नाराज़गी नफ़रत में बदल गई। फिर एक दिन हॉस्पिटल में मुझे कॉल आई कि मामू के यहाँ दो जुड़वा बेटियाँ हुई हैं और पता है हसीब, जब मैंने ये खबर सुनी तो मेरे जहन में पहला ख्याल आया, क्या मकाफ़त अमल, इसने नम आंखों से कहा। मगर हसीब, जब मैं हवेली गया ना दो साल बाद और जब मैंने पहली बार इन दो परियों को देखा तो मैंने तासुब से मामू की तरफ देखा और इस दिन मैंने खुद से अहद किया कि मैं मामू की गुनाहों की सज़ा मकाफ़त अमल के रूप में कभी इन दोनों पर नहीं आने दूंगा। safyaan शाह भी इनसे बहुत मोहब्बत प्यार करता है। वो दोनों थी ही इतनी प्यारी सी, एक नाम ईशा वलीद और दूसरी परी का नाम अशाल वलीद रखा गया। safyaan शाह के लिए वो सबसे अजीज़ थी, मगर anoshe को नहीं भूल पा रहा था। वो वो पहले ही खामोश तबीयत का मालिक था, तब वो ऐसे हो गया जैसे उसका इस दुनिया से कोई ताल्लुक ही नहीं था। खैर वक्त गुजरता गया, मैं वहाँ कभी जाता था तो वो दोनों बच, दोनों पाँच साल की हो चुकी थी जब एक रात की ठिठुरती ठंड में हमें हवेली के दरवाजे पर एक बच्ची मिली। वो महज दस साल की भी नहीं थी। मुझे उसे देखते ही अनुषे का ख्याल आया। मैं उस हवेली की में ले आया और हुक्म दिया कि वो मेरी बहन है, उसका नाम ऐना शाह रखा और यही हवेली में रहेगी। किसी को एतराज़ नहीं हुआ सिवाय मामू के, मगर किसे परवाह थी। इस वक्त safyaan शाह मुझसे लड़ाई करता था कि मैं इसे anoshe से कंपेयर ना करूँ। वो इसे लेकर इतना पॉजिटिव है कि उसका नाम मेरे मुंह से भी सुनने का रवादार नहीं है। इसकी जुनूनियत को सोचते हुए हल्का सा हंस दिया। फिर वक्त मज़ीद गुजरा। चाचू ने मेरी निस्बत ईशा से तय कर दी थी, जिससे ना मैं राज़ी था ना ईशा, मगर मामू तो नाम ना कैसे अपने हुक्म की खिलाफ वर्जी बर्दाश्त करते। मैं खामोश हो गया। इन्हें अपने निकाह के मुतालिक नहीं बताया। उसके बाद एक बार फिर क़यामत टूटी लाल हवेली पर और इस रात ईशा के साथ उनकी वालिदा भी वफ़ात पा गई। zayan ने बात घुमा दी। खैर, वक्त मज़ीद गुजरा और मैं तीन महीने पहले हवेली गया जब मामू ने कहा कि ईशा की जगह अब ashaal की शादी मुझसे होगी। मैंने साफ इनकार कर दिया, मगर फिर मुझे वो मालूम हुआ जो मेरी रूह तक को झिंझोड़ गया। और फिर मैंने मामू को धोखा देने के बारे में सोचा और वहाँ कहा कि मैं ashaal से शादी करूँगा, अगर उसकी स्टडी कंप्लीट हो गई तो मुझे मेरे मयार की लाइफ पार्टनर चाहिए। दिल पर पत्थर रख के सब ashaal के बाहर जाकर पढ़ने पर राज़ी हो गए। इस हकीकत के बारे में सिर्फ मैं और ashaal जानते हैं, क्योंकि इसे मामू कभी भी हवेली से ना निकलने देते। इसकी पढ़ाई भी कंप्लीट ना होती और मामी का ख्वाब ख्वाब भी रह जाता। ashaal और हसना भी यहाँ आ गई मेरे साथ। दूसरी तरफ मैं पैलेस वापस जाने लगा। चाचू को मैं सब क्लियर कर दिया कि मैं वहाँ क्यों गया था। anoshe और मामा की डेथ का इन्हें बहुत अफसोस हुआ। फिर चाचू और मेरे बीच सब सॉल्व आउट हो गया, मगर warisha मुझसे बदज़न हो चुकी थी। उसका लहजा ही नहीं, उसका रहन सहन, उठना बैठना, वो पूरी की पूरी बदल गई थी। उसने इस्लामाबाद जैसा अय्याश माहौल अपना लिया। सब ठीक था, मगर जब इसने यूनी में एडमिशन लिया तो मुझे इसकी मज़ीद फ़िक्र होने लगी। मैं पल पल इस पर नज़र रखने लगा। उसका आना जाना, उसके दोस्त, यहाँ तक कि उसकी कॉल्स रिकॉर्डिंग तक मेरे पास होती थी। उसके कितने लड़के दोस्त थे को मैंने डरा धमका कर इसे दूर किया था, मगर फिर अहद उसकी ज़िंदगी में आया। वो कोई ढीठ इंसान था, मुझे वो एक नज़र नहीं भाता था। वो एक घटिया किस्म का अय्याश और बदतमीज़ बंदा था जो सिर्फ लड़कियों का इस्तेमाल करता था। इस तरफ से ashaal और दूसरी तरफ warisha। वो वैसे तो मेरी सुनती नहीं थी, इसीलिए मुझे असफंद शाह बनना पड़ा और उसे कॉल्स करने लगा। उसकी ताक में रहता। पहले पहल मैंने उसे गन से डराया जब वो पार्टी में गई थी, फिर उसके बाद मैं उसे डराता रहा। इस पर नज़र रखता। वो जब भी किसी से मिलती या कोई उल्टी हरकत करती तो मैं उसे सज़ा देता। इसे समझाता रहा, उसे इस्लाम की तरफ लाना चाहता था। वो मुझे ये सब कल तक नामुमकिन लगता था, मगर आज मुझे लगता है मैं अपने एक मिशन में कामयाब हुआ हूँ। वो पूरी ना सही पर बदल गई है। उसके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट आई। दूसरी तरफ जब चाचू को मालूम हुआ कि मैं ashaal को यहाँ लेकर आया हूँ तो उन्होंने मुझे मना किया और कहा कि उसे वापस भेज दो, मगर मैंने उनकी नहीं सुनी। वो डरते थे क्योंकि ashaal बहुत मासूम है। चाचू उसकी मासूमियत देख कर डरते थे कि ऐसा कोई नुकसान ना पहुँचाए दे। उनकी बात भी ठीक थी। फिर मैंने ibtasaam को बुलाया, ibtasaam इब्राहिम चौधरी।
वो पल को रुका। यार वो एक शार्प खिलाड़ी है। वो लड़का जितना सादा और खामोश लगता है उतना ही शातिर है। किस शाबे से ताल्लुक़ रखता है? इसकी आंखों में उभरी चमक को हसीब ने देख इश्तियाक से पूछा। यार वो ज़ैन खस सर खुजाते थोड़ा आगे को झुक गया। हाँ वो क्या? वो गुंडा है, कराची का जाने माना सीरियल किलर। क्या? हसीब के मुंह से बेसाख्ता चीख निकल गई। तूने तूने अपनी बहन की हिफाजत के लिए एक गुंडे को हायर किया? वो बेयकीनी की अथाइयों की गहराइयों में था। यार तो आराम से बोल, अभी मेरी बीवी उठ गई तो तेरे हाथ साथ मेरा भी भुरता बना देगी। ज़ैन ने मासूमियत से कहा। यार वो गुंडा ही सही मगर वो बहुत शरीफ है। मैंने उसे देखभाल कर ही अशाल के लिए रखा है और इसने साबित भी किया है कि वो कोई आम गुंडा नहीं है। इसने कुछ दिन पहले ही अशाल के हुए हमले की तह में जाकर उस बंदे को सज़ा दी। यार मैं तुझे क्या बताऊँ, अगर हमारे शाबे में होता तो क्या होता, मगर वो जितना सीधा दिखता है उतना ही टेढ़ा है। उसकी कुछ दिन पहले वाली बातों को याद करते ज़ैन गहरी सोच में बोला। हसीब की घूरी को इग्नोर किए वो बोलता जा रहा था। अच्छा आगे बोल, ख़त्म करिए इब्तिसाम का तारुफनामा। वो चिढ़ गया, जिस पर ज़ैन भी सर झुकाते दोबारा बोलने लगा। फिर सब सही चलने लगा, मगर इस अहद ने खेल खेला। इसने अशाल से बदतमीज़ी की, जिस पर मैंने इसे मारा और फिर अरशान शाह से बदला लेने के लिए इसने warisha का इस्तेमाल किया और कहा मैं सही इंसान नहीं हूँ। वो अभी पागल लड़की मेरे ऑफिस तक पहुँच गई ताकि देख सके मैं कैसा इंसान हूँ। वो सोचता मुस्कुराहट और मज़े की बात अरशान शाह की सारी इन्फॉर्मेशन इसने ज़ैन हैदर से इकट्ठी करवाई। यार वो लड़की तौबा आफत है पूरी। इसकी हरकतें सोचता ज़ैन दिलकशी से मुस्कुरा दिया। मगर तू वहाँ था मेरे ऑफिस साथ, फिर ऑफिस में भाभी से कौन मिला? अगर तू मिला था तो उन्हें उन्होंने तुझे पहचाना क्यों नहीं? मैंने नकली दाढ़ी मूछ लगा ली थी जिसकी वजह से वो मुझे पहचान ना सकी। और रही बात वहाँ तेरे साथ होने की, तो मेरे ऑफिस में एक सीक्रेट रूम है जो फर्स्ट फ्लोर से लास्ट फ्लोर पर सिर्फ पाँच मिनट की दूरी पर खुलता है, इसीलिए मैं उससे पहले बाहर आ गया। मगर तेरी आवाज़? हसीब फिर से कंफ्यूज हुआ। यार पुलिस वाला हूँ, बड़े हथकंडे हैं अपने पास आवाज़ बदलने के। इंतहाई इत्मीनान से उसने अपना कारनामा बताया। लाल हवेली वालों के मुताबिक मैं इस्लामाबाद में किसी के लिए जॉब करता हूँ और यहाँ warisha के लिए यहाँ मैं पुलिस इंस्पेक्टर हूँ। दोनों सच है क्योंकि मैं यहाँ अपना बिजनेस करता हूँ, साथ पुलिस इंस्पेक्टर भी हूँ। और एक और हकीकत। हसीब जो इसे बहुत गौर से सुन रहा था आंखें सुकेड़ते देखने लगा जैसे कहना चाहता और कितनी हकीकतें खुलना बाकी है। यह आखिरी और धमाकेदार है। उसकी नज़रों का मफहूम समझते ज़ैन ने आराम से कहा, बता फिर। warisha के डैड मेरे चाचू सब जानते थे, यूँ समझ वो मेरे क्राइम पार्टनर हैं। क्या जानते हैं अहमद अंकल? उसने ताजुब से पूछा। यही कि मैं असफंद शाह हूँ और इनकी बेटी को कॉल्स करके तंग करता हूँ। इनफैक्ट वो यहाँ आए थे, warisha और मेरा निकाह उनकी मौजूदगी में ही हुआ, बस वो सामने नहीं आए। वो जितने इत्मीनान से बता रहा था हसीब का मुंह वैसे ही खुलता जा रहा था। यार क्या चीज़ है तू, हसीब तासिफ से आवाज़ में बोला। इंसान हूँ यार, किस किस को बताऊँ। अब तेरी भाभी भी यही पूछ रही थी क्या हो गया है सबको। वो उकता गया। अच्छा अब मुझे ये बता, भाभी को कैसे बताएगा कि तू ज़यान है? यार मैं इसे बताने वाला था मगर warisha की हरकत ने मेरा दिमाग घुमा दिया। इस दिन जब मैंने इसे वहाँ से ढूंढ रहा था तब मुझे इसका एरिंग मिला। मुझे यकीन था वो इसी कमरे में है। तब मैंने इब्तिसाम को कॉल की क्योंकि उस वक्त मुझे इसके अलावा कोई काबिल एतबार बंदा नहीं नज़र आ रहा था जो मेरे बाद warisha को वहाँ से सेफली यहाँ तक ले आए। मैंने असफंद बनकर तुम्हारे आने से पहले warisha को बेहोश होकर गाड़ी में बिठा दिया जिसकी ड्राइविंग सीट पर इब्तिसाम था और मैं हैरान हुआ जब हसीब जब मैंने इब्तिसाम के साथ गाड़ी में आयशा को देखा। मैं तो ये नहीं जानता था आयशा को वो कैसे जानता है, मगर मुझे खुशी हुई ये देख कर कि इब्तिसाम दूसरों की इज्जतों को अपनी घर की इज्जत जैसे एहतराम करता है। वो आयशा को साथ लाया क्योंकि वो warisha को अपने साथ अकेले फ्लैट तक नहीं ले जाना चाहता था और मेरा वहाँ से निकलना इस वक्त मुश्किल था। इम्प्रेसिव, हसीब सिर्फ इतना ही बोल सका और वहाँ अहद से मिलने गई। मुझे इस बात का गुस्सा था, इसीलिए मैं उसे गुस्से में निकाह कर लिया। फिर हसीब ने उसे जैसे याद दिलाना चाहा। हाँ वही यार, पहली बार 18 नवंबर को इसने गुस्से में मुझसे निकाह किया और आज 18 नवंबर को 20 साल बाद इसने इससे सज़ा देने के लिए इससे दोबारा निकाह कर लिया। फ़र्क इतना है, तब वो 5 साल की थी, आज भी वही 5 साल की बच्ची जैसी हरकतें हैं, बस उम्र बढ़ गई है। zayan तफसीली जवाब पर हसीब हंस दिया। यार zayan, तुझे देखकर कभी मुझे ऐसा नहीं लगा तूने इतनी मुसीबतें झेली होगी कि तेरे दिल में इतने दुख होंगे जिन्हें तू खुद तक ही रख कर बैठा है। मेरे पास दिल नहीं है हसीब, मेरा दिल तो इस दिन मर गया जिस दिन मेरी बहन मेरी नज़रों के सामने गायब कर दी गई और मैं बेबस खड़ा देखता रहा। इसकी आवाज़ भारी हुई, उंगलियों के पूरे से आंखें मलते zayan के चेहरे पर कर्ब के साए लहराए। हम मिलकर उन्हें ढूंढेंगे zayan, हमारी बहन मिल जाएगी। हसीब के हमारी बहन कहने पर zayan ने झटके से गर्दन उठाए, उसकी तरफ देखा और फिर नम आंखों से मुस्कुरा दिया। मैं सारी उम्मीदें छोड़ चुका हूँ, क्योंकि अगर ये वाकई मामू ने किया है तो तुझे लगता है जो बंदा मेरे बाबा की नफ़रत में इन्हें कत्ल करवा सकता है उसने मेरी बहन को ज़िंदा रखा होगा? मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगता, मगर safyaan आज भी पागलों की तरह माज़े के इंतज़ार में है। इसे लगता है किसी दिन उसकी दुआओं पर कुन फरमा दिया जाएगा और anoshe Adil सुल्तान उसके सामने ज़िंदा खड़ी होगी। बोलते वो ज़ख्मी सा मुस्कुराया जैसे ऐसा मुमकिन ही नहीं था। हसीब कुछ बोल नहीं पाया या उसके अल्फाज ख़त्म हो गए। मगर मैं मामू को सज़ा दिलवा के रहूँगा, वो मेरे मामू सही, मगर मैं अपने बाबा के कत्ल, बहन के अगवा करने और मेरी माँ को बिन मौत मारने का जुर्म कभी माफ़ नहीं करूँगा। इसके लहजे में ज़िद के साथ बदले की जुनून दर आया। zayan यार, वो कुछ बोलता zayan की फ़ोन की घंटी बजी। एक मिनट में कॉल ये सुनकर आता हूँ। zayan उठता बाहर चला गया। हाँ बोल, क्या बोल रहा था तू? वो तकरीबन पाँच मिनट बाद वापस आया। सुबह के चार बज गए यार, हमने सारी रात बातों में गुजार दी, हमें तो अभी पता ना चला कि परी की कॉल आनी थी। मोबाइल टेबल पर रख के वो सोफे पर बैठ गया। जब दूसरी तरफ मुसलसल खामोशी पर zayan ने हसीब की तरफ देखा जिसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ी थी। वह बहुत परेशान नजर आ रहा था। क्या हुआ हसीब, सब ठीक है ना? इतना परेशान क्यों लग रहे हो? zayan को फिक्र लाहक हुई। वो गहरी सोच में मगन था। बार बार वो मंजर उसकी आंखों के सामने आ रहा था। कुछ नहीं हुआ, मुझे क्या होना, एक्चुअली मेरा बहुत ज़रूरी काम था जिसे मैं भूल गया हूँ।
वही करना था अब, मगर अब टाइम निकल गया। उसके लहजे में अफसोस महसूस करते ज़ैन को भी अफसोस हुआ। क्या बहुत ज़रूरी काम था? नहीं, अब इतना भी खास नहीं कि रोक लगा कर बैठ जाऊँ। ज़बरदस्ती का मुस्कुराते हसीब उसके पास से उठ गया। मैं चलता हूँ, थाने में मुलाकात होती है, अल्लाह हाफिज़। इसके गले लगे वो भागने के अंदाज में चलता फ्लैट से बाहर निकल गया। अगर ज़ैन को मालूम हो गया, नहीं नहीं मैं इसे खो नहीं सकता, मगर मैं क्या करूँ? वो खुद से ही बातें करता, गाड़ी अनलॉक करता उसमें बैठ चुका था। अजीब पागल बंदा है। ज़ैन ने सर झटकते फ्लैट का दरवाज़ा बंद किया। वो फ्रेश होने की नीयत से वॉशरूम में जाता जब warisha के ख्याल पर चेहरे पर रुमाल बांधे कमरे में गया। धीरे से नॉब घुमाते इसने दरवाज़ा खोला जहां वो मज़े की नींद सो रही थी, मगर फर्श पर उसके माथे पर बल पड़े, मगर लंबी सांस भरे। ज़ैन इसे गोद में उठाता बेड पर लिटा चुका था।